ऑर्बिटल में जो मैं बात करूंगा वो मैं बात करूंगा एस ऑर्बिटल के बारे में। अब डायगोनल रूल समझना बड़ा आसान हो जाएगा। देखो अब ये सब तुम्हें चीजें आती हैं काफी हद तक। कैसे आती हैं सर? बेटा एक बात बताओ, K is equal to one, L is equal to two, LPD ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। हेलो बच्चों, मेरा नाम है सुधांशु दुबे और एक बार फिर हाजिर हूं आप सभी के बीच में संजीवनी जेई के लेक्चर नंबर थ्री के अंदर। बच्चों हमने लेक्चर वन में क्वांटम नंबर पढ़ा था, लेक्चर टू में अगेन क्वांटम नंबर पढ़ा था और हमने Aufbau principle, Pauli's exclusion principle and बहुत सारी बातों पे हमने बहुत विस्तृत चर्चा की थी। हमने कहा था अबाउ कोई साइंटिस्ट नहीं था, वो एक जर्मन वर्ड था जिसका मतलब है बिल्डिंग अप। ठीक है, इसके साथ हमने हुंड्स रूल भी पढ़ा था, खूब सारे सवाल किए थे और उम्मीद है कि आप क्वांटम नंबर आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। ठीक है, अब इसी के साथ बच्चों आज हम थोड़ा आगे बढ़ने वाले हैं। आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ऑर्बिटल, electronic configuration और हिस्ट्री ऑफ periodic table. यानी कि हम यहां orbitals के शेप के बारे में जानेंगे, हम यहां electronic configuration लिखना जानेंगे जो कि उनकी आइडेंटिटी होती है, है ना, समझ रहे हो मेरी बात को, तो उसके बारे में हम लिखना सीखेंगे और इसके बाद हम हिस्ट्री ऑफ periodic table के अंदर एंटर कर जाएंगे, जहां से आप अपनी एनसीईआरटी खोलेंगे तो आपको सारी चीजें लाइन बाय लाइन दिखेंगी, है ना। तो उम्मीद करता हूं पीछे के सारे आपने लेक्चर्स देख लिए होंगे और आगे के लिए एकदम से तैयार हो चुके हैं। तो चलिए साहब इसी के साथ शुरुआत करते हैं कि आज हमारा उद्देश्य क्या-क्या है करना। तो सबसे पहली चीज आज का हमारा गोल होगा कि हम पहले तो shape of orbital सीखें, shape of orbital सीखें मेरे भाई, और shape of orbital सीखने के बाद कमाल कमाल की धमाल धमाल बातें हम जानें। उसके बाद हम चलें electronic configuration के ऊपर, और जैसे ही electronic configuration हम सीख लें, हम अगला चलें हिस्ट्री ऑफ periodic table के बारे में कि साहब हिस्ट्री ऑफ periodic table में किन किन बड़े साइंटिस्ट ने अपना क्या क्या बड़ा योगदान दिया है, कैसे आई ये periodic table, कहां से आई, कितना अथक परिश्रम करना पड़ा इसके लिए, कितनी ज्यादा मेहनत करनी पड़ी। तो चूंकि इस periodic table को लाने के लिए साइंटिस्ट की बहुत ज्यादा मेहनत है, तो उम्मीद है इसी मेहनत के साथ आप भी बैठिए, सुनिए, सारी बातों को सीखिए और ज्ञान बेटा कभी गाली नहीं दिलवाता है। मुझे पता है हिस्ट्री ऑफ periodic table के अंदर जो सवाल पूछा जाएगा वो मेंडलीव से पूछा जाएगा, आपसे लोथर मेयर के बारे में थोड़ा बहुत पूछा जा सकता है, मेन क्वेश्चन आएगा मोजले के ऊपर। लेकिन फिर भी ऐसा तो है नहीं कि अगर आज तक नहीं पूछा गया तो आगे नहीं पूछा जाएगा, इस बात की कोई गारंटी नहीं है। दूसरी चीज यह है कि अगर हम जान लेंगे तो वो कहीं ना कहीं हमारे ज्ञान में ही एड ऑन होता चला जाएगा। तो थोड़ी बहुत चीजें जो बेसिक नींव है वो हमेशा जान के क्लियर रखनी चाहिए इंसान को। तो इसीलिए आप इस प्रोस्पेक्टिव से नहीं पढ़ेंगे कि लेवोजियर से सवाल तो नहीं आता, मैं क्यों पढ़ूं। नहीं, कई दफा क्या होता है कि हमें अपने आप को खूबसूरत बनाने के लिए, अपने व्यक्तित्व को खूबसूरत बनाने के लिए हमें वो बेसिक बातें पता होना बेहद जरूरी है। तो चलिए इसी के साथ बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज shape of orbital से कहानी को।
मेरे भाई shape of orbital से कहानी को शुरू करते हैं। shape of orbital से कहानी को शुरू करते हैं। आप सभी लोगों को पता है, आप सभी लोगों को पता है मेरे भाई, एस के अंदर एक ऑर्बिटल हुआ करता था। अरे बताया था शेल के अंदर सबशेल, सबशेल के अंदर ऑर्बिटल, ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन, बताया था या नहीं बताया था? तो जो S P D F G H ये क्या होते हैं? सबशेल होते हैं, जिनमें से हमें किसके ऑर्बिटल के बारे में जानना बेहद जरूरी है, तो एस पी और डी के बारे में। इनके अलावा अगर हम नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं, हमारे सिलेबस का हिस्सा वो नहीं होंगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज ऑर्बिटल में जो मेरे भाई बात करने जा रहा हूं मैं, ऑर्बिटल में जो मैं बात करूंगा वो मैं बात करूंगा एस ऑर्बिटल के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे बेटा? एस ऑर्बिटल के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे बोलो बेटा? एस ऑर्बिटल के बारे में, कि एस सबशेल के अंदर जो ऑर्बिटल पाया जाता है मेरे भाई ये कैसा होता है दिखने में? याद करो मैंने बताया था ये कैसा होता है, स्फेरिकल होता है। कैसा होता है? स्फेरिकल होता है मेरे भाई। कैसा होता है आखिर ये एस ऑर्बिटल कैसा दिखता है? तो आंसर है सर स्फेरिकल दिखता है। कैसा दिखता है? स्फेरिकल। अब जरा गौर से मेरे भाई यहां पे बात को समझने की कोशिश करना। यहां पे कमाल की बात तुम्हें बता रहा हूं, जो एस ऑर्बिटल होता है वो स्फेरिकल होता है। कैसा होता है? स्फेरिकल होता है। सर पी ऑर्बिटल कैसा दिखता है? पी ऑर्बिटल के बारे में भी चर्चा करेंगे, अभी जरा गौर से देखो मेरे भाई। अगर मान लो ये एस ऑर्बिटल है, ये एस ऑर्बिटल है, अब ये एस ऑर्बिटल के सेंटर में ये क्या मैंने मान लिया? न्यूक्लियस। अरे बोलो भाई हाँ या ना? न्यूक्लियस कैसा चार्ज होगा? पॉजिटिवली चार्ज होगा, होगा या नहीं होगा? यानी कि अगर मान लीजिए इस एस ऑर्बिटल के अंदर मैंने एक इलेक्ट्रॉन ले जाके फेंक दिया, इस एस ऑर्बिटल के अंदर एक इलेक्ट्रॉन मैंने फेंक दिया या डाल दिया, समझ रहा हो मेरी बात को? तो अब ये क्या करेगा? न्यूक्लियस जो है वो हर डायरेक्शन से, हर डायरेक्शन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींचना शुरू कर देगा। अरे करेगा या नहीं करेगा? वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कैसा चार्ज है बोलो बेटा? नेगेटिवली। वो इधर से भी खींचेगा, वो इधर से भी खींचेगा, वो इधर से भी खींचेगा। अरे बोलो यार, वो इधर से भी खींचेगा। बोलो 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 सारे बोलो, ये कहां कहां से खींचेगा? हर डायरेक्शन से खींचेगा या नहीं खींचेगा? बोल बेटा, हर डायरेक्शन से वो खींचेगा। बोलो हाँ या ना? मतलब कि एस ऑर्बिटल के अंदर जो स्फेरिकल है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होगी वो कैसी होगी बेटा? सिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी। अरे हाँ ना बोलो यार, एस ऑर्बिटल के अंदर पूरे रीजन में ये इलेक्ट्रॉन यहां पूरे रीजन में फैला हुआ है, है ना? वो एक ही इलेक्ट्रॉन है जो हर डायरेक्शन में भागे जा रहा है, भागे जा रहा है, भागे जा रहा है। अब न्यूक्लियस उसको हर डायरेक्शन से खींचेगा, खींचेगा या नहीं खींचेगा? मतलब कि इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है वो कैसा है, इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन जो है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कैसा है? इक्वल है, सिमेट्रिकल है, हर डायरेक्शन से। अरे बोलो भाई, हर डायरेक्शन से, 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 बोलो हाँ या ना, हर डायरेक्शन से ये खींचेगा, पक्की बात है। तो सिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन होता है, समझ रहा हो मेरी बात को?
अब अगर मैं बात करूं पी ऑर्बिटल के अंदर, मेरे भाई पी ऑर्बिटल के अंदर जब हम चलते हैं तो पी ऑर्बिटल देखना बेटा कैसा होता है, पी ऑर्बिटल देखने में कैसा दिखता है सर? अगर मैं इसको देखने जाऊं तो ये मुझे कैसा नजर आएगा सर? तो आओ देखो बेटा, पी ऑर्बिटल ये डंबल शेप का होता है। कैसा होता है? डंबल शेप का। कैसा होता है बोलो बेटा? डंबल शेप का। कैसा होता है? डंबल शेप का। ये डंबल शेप का होता है मेरे भाई। कैसा होता है? डंबल शेप का। कैसा होता है? डंबल शेप का, है ना? समझ रहे हो मेरी बात को? एक ऊपर वाले डंबल के एक पार्ट को बोला जाता है लोब। क्या बोला जाता है बेटा जी? लोब। क्या बोला जाता है? लोब। यानी कि अगर मैं तुमसे बात करूं कि जो पी ऑर्बिटल है वो कैसा दिख रहा है, पी ऑर्बिटल कैसा दिख रहा है बोलो जल्दी, डंबल शेप का। कैसा दिख रहा है? डंबल। ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है इसे कहा जाता है नोड। नोड वो पॉइंट होता है, वो हिस्सा होता है जहां पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है? मिनिमम होती है। ठीक है, अब ऑर्बिटल क्या है? स्पेस के अंदर इलेक्ट्रॉन कैसा ओरिएंटेशन ऑक्यूपाई कर रहा है, समझ रहा हो मेरी बात को? Possible orientation of electron space के अंदर, उसे हमने क्या कहा? ऑर्बिटल। अब समझने की कोशिश करना, एक एक्सिस है एक्स, एक एक्सिस है वाई और एक एक्सिस है जेड, पक्की बात है, बोलो हाँ या ना? इस डंबल को, इस डंबल को हमने क्या किया बेटा जी? एक्स एक्सिस पे रखा। हमने क्या किया बोलो जल्दी? एक्स एक्सिस पे रखा, हमने इसका नाम दिया। क्योंकि ये डंबल दिख रहा है, अरे ये डंबल दिख रहा है, अरे ये तो पी ऑर्बिटल है भाई, और कौन सी एक्सिस पे है? एक्स एक्सिस पे हमने नाम दे दिया पी एक्स। समझ रहे हो मेरी बात को? हमने इसी डंबल को मेरे भाई कहां रख दिया? हमने इसी डंबल को देखना, कमाल की बात है, यहां पे हमने कहां रख दिया? वाई एक्सिस पे। अगेन मैं अगर देखूं यहां पे बेटा, समझने की कोशिश करना यहां पे तरीके से, ये अगेन मुझे डंबल दिख रहा है, अब ये कौन से एक्सिस पे है तो ये बताओ मुझे कौन सी एक्सिस पे है? वाई, तो हमने कह दिया पी वाई। समझ रहे हो मेरी बात को? अब तीसरा जो पी ऑर्बिटल होता है वो कौन सा होता है? दैट इज, हमने इस एक्सिस को मान लिया जेड, और इस जेड एक्सिस पे हमने क्या किया, इस डंबल को अगेन रख दिया। अब जब जेड एक्सिस पे रखा है, जेड एक्सिस पे रखा है, तो ये क्या बन गया, इसका नाम बोलो जल्दी पी जेड। यानी पी के अंदर टोटल कितने ऑर्बिटल होंगे पी सबशेल के अंदर? आपको मैंने पहले ही बता रखा है, टोटल तीन ऑर्बिटल होते हैं, टोटल तीन ऑर्बिटल होते हैं। याद करो टू एल प्लस वन, पी के लिए एल की वैल्यू कितनी हुआ करती थी, एजीमुथल क्वांटम नंबर की वैल्यू कितनी हुआ करती थी, one, two into one plus one कितना आता था, तीन। तो क्वांटम नंबर ने कहा, क्वांटम नंबर ने कहा कि पी के अंदर टोटल तीन ऑर्बिटल होंगे।
पी के अंदर टोटल तीन ऑर्बिटल होंगे। एक को हमने नाम दिया मेरे भाई पी एक्स, एक को हमने नाम दिया पी वाई और एक को नाम दिया पी जेड। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? तो देख लीजिए जरा गौर से, हमें पता है कि एक ऑर्बिटल के अंदर क्या होते हैं। अगर मैं एक पी ऑर्बिटल के अंदर बात करूं तो इसके अंदर एक ऊपर लोब है, एक नीचे लोब है, एक ऊपर लोब है, एक नीचे, एक ऊपर, एक नीचे, एक ऊपर, एक नीचे, मतलब पी ऑर्बिटल के अंदर कितने लोब हैं टोटल? कितने? बोलो बोलो बोलो, दो लोब हैं। समझ रहे हो? ऐसे ही मेरे भाई आगे हम चलते हैं डी ऑर्बिटल के बारे में। पहले एक बार इसको आप देख लीजिए ढंग से, पक्की तरीके से देख लिया, देख लो एक मिनट। ये पीएक्स है, ये पीवाई है और ये पीजेड है। एक मिनट पहले देख लो आराम से, फटाफट आगे चलते हैं उसके बाद। ठीक है, एस स्फेरिकल होता है, पी डंबल शेप का होता है, डी जो होता है मेरे भाई डबल डंबल शेप का होता है। कैसा होता है? बोलो बोलो सारे बोलो, कैसा होता है? डबल डंबल शेप का होता है, है ना? कैसा होता है बोलो जल्दी? डबल डंबल शेप का होता है। कैसा होता है? डबल डंबल शेप का। कैसा होता है बोलो बेटा? डबल डंबल शेप का होता है। एक minute, sorry, double dumbbell shape का, है ना? अब मेरे भाई समझना, डी के अंदर टोटल कितने ऑर्बिटल आते हैं? अगेन टू एल प्लस वन, जब क्वांटम नंबर से हम देखेंगे। वैसे अगर सच कहूं, पॉसिबल ओरिएंटेशन के बेसिस पे तीन एक्सियल बनते हैं, तीन नॉन एक्सियल बनते हैं। सर ये एक्सियल क्या है, नॉन एक्सियल क्या है? समझ बेटा, तू भूल जा सारी चीजें, अभी बस इतना याद रख, डंबल, डबल डंबल मानता है या नहीं मानता है, बस इतना मान। डबल डंबल बोले तो डबल डंबल, समझ समझ मेरी बात को, है ना? डबल डंबल है। अब देखो यहां पे ये दो तरीके से हो सकते हैं, एक हो सकता है एक्सियल और एक हो सकता है नॉन एक्सियल। अरेंजमेंट कैसा कैसा हो सकता है देखो बेटा, अरेंजमेंट कैसा कैसा। मान लो मेरे भाई मैं इसको कहता हूं, मैं इसको कहता हूं एक्स एक्सिस, मैं इसको कहता हूं वाई एक्सिस, ठीक है। डंबल को, डंबल को ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, बोलो हाँ या ना? अरे मेरे भाई ये कौन सा एक्सिस है एक्स, और ये कौन सा एक्सिस है वाई। अब डंबल को उठा के, दोनों डंबल को अगर मैं एक्सिस पे रखूंगा तो एक्सियल, अगर हल्का सा घुमा दिया, पकड़ के मेरे भाई घुमा दिया, पकड़ के घुमा दिया, घुमा दिया, अरे घुमा दिया मतलब क्या कहना चाहते हो? देख बेटा अभी तो ये एक्सिस पे हम मान ले ये एक्स है ये वाई है, अगर मैं इसको पकड़ के घुमा दूं तो ये कैसा दिखेगा? ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब मुझे बता बेटा क्या ये एक्सिस पे है या नहीं है? तो जवाब है सर नहीं है इस समय। ये वाला एक्सियल है जबकि ये वाला क्या है? नॉन एक्सियल है। तो नॉन एक्सियल में भी टोटल तीन अरेंजमेंट बनता है और एक्सियल में भी टोटल तीन अरेंजमेंट बनता है। मतलब कि सर अगर एक्सियल में तीन है, कैसे है बताना जरा एक बार, इसको एक्स मानो इसको वाई मानो, ठीक है, पक्की बात है। अब समझो ये बेटा कौन सी एक्सिस है मान लो, ये हमने वाई आपके स्टैंडर्ड के अनुसार कह दिया, ये एक्स कह दिया, ये जेड कह दिया, पक्की बात है, बोलो हाँ या ना। एक्स और जेड, एक्स और जेड के बीच में जो एंगल आ रहा है वो कितने डिग्री का आ रहा है? अरे एक्स और जेड के बीच में, एक्स और जेड के बीच में एंगल जो आ रहा है कितने डिग्री का आ रहा है, बोलो जल्दी, कितने डिग्री का? 90। एक बात तो एक्स और वाई के बीच में एंगल कितने डिग्री का आएगा? 90। अरे आएगा या नहीं आएगा बोलो भाई, पक्की बात है। ऐसे ही अगर मैं बात करूं जेड और वाई के बीच में एंगल बताओ, एंगल बताओ, एंगल बताओ, 90 आएगा, पक्की बात है। मतलब ये जो है, ये जो है, ये जो है, इन तीनों के बीच में एंगल कितने डिग्री का? 90। तो मैं इसको एक्स बोलूं, इसको वाई बोलूं, इसको जेड बोलूं तो क्या फर्क पड़ता है? या मैं इसको वाई बोलूं, इसको जेड बोलूं और इसको एक्स बोलूं तो क्या फर्क पड़ता है? पड़ता है क्या, ये मुझे बताओ। कोई फर्क नहीं पड़ता। वो तो मैं जहां मानना चाहूं, एंगल तो अभी भी बराबर है ना भाई, एंगल अभी भी बराबर है ना, बदलाव कहां आया मेरे भाई, कहां बदलाव आया? अगर मैं आप कह रहे थे ये एक्स मैं मानूंगा, ये वाई मानूंगा और ये जेड मानूंगा, मैं कह रहा हूं एक बात तो एक्स और जेड का एंगल तुमने कहा 90, मैंने कहा वाई और जेड का एंगल तुमने कहा 90, मैंने कहा वाई और एक्स का एंगल तुमने कहा 90, मैंने कहा मैं इसको एक्स मानूंगा, इसको वाई मानूंगा, इसको जेड मानूंगा। अब क्या एंगल बदल गया? अगर मैं कह रहा हूं मैं तो इसको एक्स मानूंगा, इसको वाई और इसको जेड, तो एक्स और वाई के बीच में अभी भी एंगल कितना है बोल बेटा, कितना है? 90। एक्स और जेड के बीच में अभी भी एंगल कितना है? 90। जेड और वाई के बीच में एंगल कितना है? 90। तो मैं कहीं भी स्पेस में कोई भी एक्सेस ले सकता हूं। अब समझना, अगर ये एक्स वाई पे है तो एक अरेंजमेंट बना, मान लो मैं इसी डंबल को बेटा, इसी डंबल को वाई और जेड पे रख देता तो एक अरेंजमेंट बनता। अरे बोलो यार हाँ या ना। और अगर मैं तुमसे बात करता हूं, मैं इसको यहां पे, सॉरी यहां पे इसको मैंने कहा कि जेड और इसको मैंने कहा एक्स, तो एक अरेंजमेंट बनता। टोटल एक्सियल अरेंजमेंट कितने बोलो बोलो, तीन बनेंगे। अच्छा इसी को पकड़ के घुमा दिया, हल्का सा घुमा दिया, हल्का सा घुमा दिया। अब समझना ये एक्सिस से हट गया, ये एक्सिस से हट गया। अभी देखो अगर मैं इधर से जाता हवा, समझ रहा हूं मेरी बात को, इधर क्या है हवा है, इधर क्या है हवा है, इधर क्या है हवा है, इधर क्या है हवा है। जबकि एक्सिस के अलोंग जाओगे, यहां से घुसोगे मेरे भाई, तो आपको देखने को क्या मिलेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से मुलाकात होगी। यहां से घुसोगे मेरे भाई तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से, यहां से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, यहां से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। लेकिन अगर इधर तुम गए, इधर तुम गए, इधर तुम गए, अगर इधर गए हवा, इधर गए फिर अगेन हवा, इधर गए अगेन हवा, इधर गए अगेन हवा। लेकिन नॉन एक्सियल अरेंजमेंट में, नॉन एक्सियल अरेंजमेंट में जब तुम जाओगे मेरे भाई, तो यहां से एक्सिस के अलोंग जैसे ही घुसोगे, इस बार अगर मैं बात करूं एक्सिस पे मुझे हवा दिख रही है कि नहीं दिख रही है, बोलो जल्दी। एक्सिस पे मुझे हवा दिख रही है या नहीं दिख रही है, बोलो हाँ या ना। एक्सिस पे मुझे हवा दिख रही है या नहीं दिख रही है। जबकि अगर मैं यहां से एंटर करता हूं, यहां से एक्सिस के अलग हटके, मतलब कि अगर नॉन एक्सियली एंटर करूंगा कौन मिलेगा? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। यहां से भी कौन मिलेगा? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। यहां से भी कौन मिलेगा? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। यहां से भी कौन मिलेगा? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? फटाफट से बता दो यार, क्या मुझे यहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिलेगी या नहीं मिलेगी? तो यहां पे मैं बता दे रहा हूं तुम्हें, थोड़ा सा क्लियरली लिख दे रहा हूं ताकि तुम्हें चीजें समझ में आए। यहां पे देखो बेटा, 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 मैंने कहा यहां पे हवा, ठीक है, हवा, हवा हूं, हवा में बसंती हवा हूं, सुनो बात मेरी अनोखी हवा। यहां पे केवल और केवल हवा मिलेगी। हवा को मैं इंग्लिश में लिख दे रहा हूं एयर। जबकि यहां से एंट्री करूंगा, यहां से एंट्री करूंगा तो अगेन किससे मेरी मुलाकात होगी? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। ईडी बोले तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, और कुछ नहीं समझना है, है ना। ईडी बोले तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। कहां से किससे मुलाकात होगी? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से। किससे मुलाकात होगी बेटा? Electron density. क्या तुमको इतना समझ में आया ये दोनों अरेंजमेंट अलग अलग है या नहीं है? अब सोच बेटा, अभी एक को तुमने क्या माना एक्स और एक को क्या माना तुमने जेड, तो एक क्या बन गया एक्स जेड का अरेंजमेंट। एक को एक्स मानो एक को वाई मानो, तो अब क्या बन जाएगा एक्स वाई का अरेंजमेंट। एक को वाई मानो एक को जेड मानो, तो किसका अरेंजमेंट वाई जेड। मतलब एक्सियल पे टोटल अरेंजमेंट कितने आएंगे? तीन। और नॉन एक्सियली भी कितने आएंगे? तीन आएंगे। अरे अभी मान लो ये लोब जो है, अगर मैं तुमसे बात करूं, जरा गौर से यहां पे देखो, ये जो लोब है, ये जो लोब है, ये एक्स और वाई के बीच में लेट सपोज आ रहा है, एक्स और वाई के बीच में आ रहा है, तो हमने कहा डी एक्स वाई। अगर यही लोब एक्स और जेड के बीच में आए तो हम इसको क्या बोल देंगे? डी, बोलो बोलो, एक्स और जेड, डी एक्स जेड। और अगर मान लो ये वाई और किसके बीच में आए, जेड के बीच में, तो हम क्या बोलेंगे? डी वाई जेड। बोलो हाँ या ना, पक्की बात है। मतलब एक्सियल अरेंजमेंट भी मेरे भाई कितने तरह के बनते हैं? तीन। और नॉन एक्सियल अरेंजमेंट भी कितने तरह के बनते हैं? टोटल तीन। तो टोटल डी ऑर्बिटल कितने तरह का होता है मेरे भाई? अगर कभी सवाल में यह पूछ लिया जाए आपसे क्या है वो छह तरह का होता है, कह सकते हैं। अगर अरेंजमेंट के बेसिस पे देखा जाए, अरेंजमेंट के बेसिस पे मेरे भाई डी ऑर्बिटल छह तरह का हो सकता है। कैसी बातें कर रहे हो, क्वांटम नंबर खुद ही पढ़ाए थे और खुद ही बोले थे डी ऑर्बिटल तो पांच तरह का है, और यहां पे अपने ही आके, यहां पे अपने ही आके आप कह रहे हो डी ऑर्बिटल कितने तरह का है? छह तरह का है। माने तो माने किसे? अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पांच तरह का मानना। लेकिन अगर कभी तुम्हें कोई परेशान करने की कोशिश करे तो कहना पॉसिबल ओरिएंटेशन के बेसिस पे, क्या बोलोगे बोलो जल्दी, पॉसिबल ओरिएंटेशन के बेसिस पे तीन एक्सियल होते हैं और तीन नॉन एक्सियल होते हैं। अगर छह भी वो जानना चाहे तो कह सकते हो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। समझ रहे हो मेरी बात? पांच भी सही आंसर है, छह भी सही आंसर है। सर हमको कौन सा याद रखना है? पांच याद रखना है। ये केवल और केवल for the sake of information कि आपको कोई फंसा ना पाए, इसलिए मैंने आपको बताया, ठीक है। चलिए खैर मुद्दे की बात पे हम आते हैं। आखिर ये डी ऑर्बिटल जो होता है सर हमें क्या मानना है? तो मेरे भाई अगर मैं तुमसे बात करूं, कि आपको डी ऑर्बिटल जो है मानना है कि वो कितने तरह का होता है, पांच तरह का। कितने तरह का होता है, पांच तरह का। छह भी कोई गलत आंसर नहीं है, छह भी कोई गलत आंसर नहीं है मेरे भाई, गलत आंसर नहीं है वो। आप कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगा भाई, हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगा। समझ रहे हो मेरी बात को? अब सुनो, ये जो डी ऑर्बिटल है ये पांच तरीके का होता है। कितने तरह का होता है बेटा? पांच तरह का होता है। सर कौन कौन सा होता है ये बताओ। एक होता है बेटा जी, सुनिए जरा गौर से, यहां पे अगर मैं आपसे बात करूं, एक होता है, देखो ये एक्स एक्सेस ले लिया, ये वाई एक्सेस ले लिया, ये एक्स, इस बार इसे जेड ले लिया, ठीक है। आगे देखते हैं, हाँ, एक मिनट, चलो इधर ही बना लेते हैं। ये मैंने क्या ले लिया, एक्स, एक्स नहीं सॉरी, ये मैंने ले लिया जेड और ये मैंने ले लिया वाई। इसका नाम क्या बन गया? क्योंकि ये लोब किसके किसके बीच में, याद रखने के लिए देखो किसके किसके बीच में, एक्स और वाई के बीच में। अच्छा ये डबल डंबल है, डबल डंबल को देखते ही दिमाग में पहली पिक्चर क्या क्लिक करती है, ये तो क्या है डी, ये क्या है डी, तो डी एक्स वाई नाम क्या बन गया, डी एक्स वाई। इसका नाम क्या बन गया, डी एक्स जेड, और इसका नाम क्या बन गया, डी वाई जेड। ये कितने टोटल क्या हो गए, तीन ऑर्बिटल। ये कौन से वाले हैं, बोलो बोलो, नॉन एक्सियल वाले हैं। कौन से हैं, नॉन एक्सियल वाले। अब इसके अलावा जो चौथा होता है वो कौन सा होता है, तो पहला ये हो गया आपका, दूसरा ये हो गया, तीसरा जो हो गया वो ये हो गया, चौथा देखो चौथा कौन सा होता है, hold on hold on cool down, there is something error. यहां पे देखो चौथा, ये एक्स ले लिया, ये वाई ले लिया, यहां पे अब इस बार हमने एक्सियली रख दिया, इसको हमने कहा d x square minus y square, ठीक है। और पांचवा कौन सा होता है मेरे भाई, पांचवा जो होता है वो होता है डीजेड स्क्वायर। कौन सा होता है बोलो जल्दी, डीजेड स्क्वायर, ठीक है। डीजेड स्क्वायर बोले तो ये देखो, डीजेड स्क्वायर बोले तो ये है आपका डीजेड स्क्वायर। मतलब कि सर जो डी ऑर्बिटल है वो कितने तरह का है, पांच तरह का। एक होता है कौन सा बोलो बेटा, कौन सा होता है, डी एक्स वाई, एक होता है डी वाई जेड, और एक होता है डी जेड एक्स, एक होता है d x square minus y square, और एक कौन सा होता है डी जेड स्क्वायर होता है। क्या बात समझ में आई? जिसमें मेरे भाई ये दोनों जो है, ये दोनों जो है, ये d x square minus y square और डी जेड स्क्वायर जो है, d x square minus y square और डी जेड स्क्वायर जो है, ये कैसा होता है, एक्सियल। कैसा होता है बेटा, एक्सियल होता है। जबकि अगर मैं तुमसे बात करूं d x y d x z, ये हट गया क्या, एक मिनट, D X Y, D X Z, D Y Z जो होता है ये कैसा होता है? नॉन एक्सियल होता है। कैसा होता है? नॉन एक्सियल होता है। समझ रहे हो? तो क्वांटम नंबर ने ये कहा कि डी ऑर्बिटल कितने तरह का? पांच। लेकिन जब हम पॉसिबल ओरिएंटेशन बनाएंगे वो कितने तरह का नजर आएगा? बोलो बोलो, छह तरह का। तो कोई बोले डी ऑर्बिटल छह तरह का भी होता है, कहना हाँ पॉसिबल ओरिएंटेशन के बेसिस पे छह तरह का हो सकता है। कैसे? तीन एक्सियल होगा, तीन नॉन एक्सियल होगा। समझ रहे हो मेरी बात को? तो एस ऑर्बिटल केवल एस ऑर्बिटल एक तरह का, पी ऑर्बिटल तीन तरह के, डी ऑर्बिटल पांच तरह के। सर एफ ऑर्बिटल के बारे में बताओ ना, तो एफ ऑर्बिटल के बारे में आपको अभी जानना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आई? एक बार आप अपनी स्क्रीन पॉज करके हट जाइए, मैं, मैं हट जा रहा हूं। स्क्रीनशॉट लेना चाहो स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर लिखना चाहो तो पॉज करके लिख लो, ठीक है? फटाफट से, फटाफट। चलो नोट कर लिया पक्का? चलें आगे। देखो पेनिट्रेशन एंड शील्डिंग इफेक्ट। अब समझाने जा रहा हूं बेटा आपको पेनिट्रेशन और शील्डिंग इफेक्ट क्या होता है। बड़े गौर से सुनना, सुनो जरा गौर से। मान लो बेटा जी ये क्या है? न्यूक्लियस है ना, ठीक है। ये मैंने क्या ले लिया? वन एस, लेट सपोज ये मैंने क्या ले लिया? वन एस, और ये मैंने क्या ले लिया? टू एस। पक्की बात है, बोलो है ना। ये न्यूक्लियस है और ये मैंने ले लिया वन एस और ये क्या है? टू एस है। समझ रहे हो? मैंने कहा एक बात मुझे बताओ, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके अंदर डाल दी, किसके अंदर डाल दी? इसके अंदर डाल दी। समझ रहे हो मेरी बात को? इलेक्ट्रॉन इसके अंदर डाल दिया। अब अगर मैं बात करूं, अब अगर मैं बात करूं तो ये स्फेरिकल है, इसके लिए मैं कह रहा हूं ये क्या हो गया? आर वन। और मैं कह रहा हूं कि अब इलेक्ट्रॉन निकाल के फिर मैं कहां डाल दे रहा हूं? दूसरे वाले एस में डाल दे रहा हूं। तो इसके लिए क्या बन जाएगा? ये वैल्यू are to बन जाएगी। बोलो हाँ या ना? आर वन और are to, पक्की बात है समझने के लिए। ये क्या कह दिया हमने? आर वन, और ये हमने क्या कह दिया? Are to. समझना, जब मैं इलेक्ट्रॉन इसके अंदर डालूंगा, एस ऑर्बिटल वन एस लिया और एक टू एस ले लिया, समझ रहा हूं मेरी बात को? अब समझने की कोशिश करना, वन एस और टू एस, समझ रहे हो? इसके लिए शेल की वैल्यू बदल गई है। And size of orbital is provided by what? बोलो बोलो, size of orbital is provided by what? बोलो बोलो, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। एक के लिए वन है और एक के लिए टू है। अब समझने की कोशिश करो, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जब वन एस में डाली, जब वन एस में डाली तो यहां पे क्या होगा? क्या ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को हर तरफ से अट्रैक्ट करेगा या नहीं करेगा? बोलो जल्दी। क्या ये इलेक्ट्रॉन, ये जो न्यूक्लियस है, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अट्रैक्ट करेगा या नहीं करेगा? अगर ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को लेट सपोज अगर ये अट्रैक्ट कर रहा है, अगर ये अट्रैक्ट कर रहा है, तो यहां पर समझने की कोशिश करना, जब ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा खींचेगा खींचेगा, खींच, सिमेट्रिकल अट्रैक्शन होता है, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है इलेक्ट्रॉन का स्फीयर के अंदर, तो हर डायरेक्शन से जब फोर्स खींचेगा, लगा के खींचेगा, हर डायरेक्शन से जब वो इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, तो एक बात बताओ, ये वन एस की जो बाउंड्री है ये धीरे धीरे सिकुड़ जाएगी या नहीं सिकुड़ जाएगी? सर सिकुड़ जाएगी, इसे मतलब क्या है? मतलब ये कहीं ना कहीं न्यूक्लियस के करीब आ जाएगी या नहीं आ जाएगी, ये मुझे बताओ। क्या मेरे भाई ये करीब आ जाएगी या नहीं करीब आ जाएगी? जब ये हर डायरेक्शन से, हर डायरेक्शन से, हर डायरेक्शन से, हर डायरेक्शन से न्यूक्लियस जब इसको खींचेगा, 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 आजू से बाजू से जहां से मौका मिलेगा जब ये खींचेगा तो इसकी बाउंड्री सिकुड़ जाएगी। समझ रहे हो? अब सोचना, अब मैंने इलेक्ट्रॉन कहां डाल दिया? टू एस में, टू एस ऑर्बिटल में भी डाल दिया। कहां डाल दिया? टू एस ऑर्बिटल में। क्या ये न्यूक्लियस, क्या ये न्यूक्लियस, क्या ये न्यूक्लियस इसके भी बाउंड्री को अपनी तरफ खींचेगा या नहीं खींचेगा? क्या इलेक्ट्रॉन क्लाउड को हर डायरेक्शन से मेरे भाई, आजू से बाजू से पीछे से आगे से नीचे से, हर डायरेक्शन से खींचेगा या नहीं खींचेगा? जब ये हर डायरेक्शन से खींचेगा तो एक बात मुझे बताओ, यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, मतलब हर डायरेक्शन से अगर मैं तुमसे बात करूं तो ये क्या करेगा? खींचेगा। जब ये खींचेगा मेरे भाई, जब ये खींचेगा, जब ये खींचेगा तो मान लो इसकी जो नई बाउंड्री बनेगी, इसकी जो नई बाउंड्री बनेगी, इसकी जो नई बाउंड्री बनेगी, इसकी जो नई बाउंड्री बनेगी वो ये बन जाएगी। अरे बोलो यार, हर डायरेक्शन से अगर इलेक्ट्रॉन खींच रहा है न्यूक्लियस इसका, तो एक बात मुझे बताओ कि क्या इसकी जो नई बाउंड्री बन रही है वो क्या ये बन जाएगी या नहीं बन जाएगी, ये मुझे बताओ। अरे हाँ ना बोलो यार, क्या ये नई बाउंड्री बन गई या नहीं बन गई? अब तुम सोचो, ये वाला अगर मैं बात करूं, ये वाला अगर आर वन था, ये क्या था are to, तो कहीं ना कहीं are to जो है वो आर वन के रीजन में आ रहा है। अरे बोलो यार, are to जो है, ये रीजन किसका था? ये जो अगर मैं बात करूं, ये वाला, ये वाला सारा रीजन, एक काम करता हूं कलर का पेन चेंज कर देता हूं, यहां पे देखो, सॉरी पेन का कलर चेंज कर देता हूं। ये वाला रीजन किसका था? ये वाला अंदर वाले का पूरा रीजन था या नहीं था, ये मुझे बताओ। ये वाला जो था वो पूरा अंदर वाले का रीजन था। अब देखो यहां पे समझो, टू एस वाला जो आउटर शेल है, आउटर शेल कौन है इस समय? ये है, समझ रहे हो मेरी बात को? ये किसके रीजन में? पहले इसकी बाउंड्री ये थी, जब न्यूक्लियस ने इसको खींचा, जब न्यूक्लियस ने इसको खींचा, समझना ये पहले बाउंड्री थी, जब न्यूक्लियस ने पकड़ के खींचा, जब न्यूक्लियस ने पकड़ के खींचा, जब न्यूक्लियस ने पकड़ के खींचा, तो क्या ये आर वन के रेंज में आ गया या नहीं आ गया? आर वन की बाउंड्री में आ गया या नहीं आ गया? अरे बोलो यार, इसी को हम कहते हैं पेनिट्रेशन। क्या बोलते हैं? पेनेट्रेशन। क्या बोलते हैं बोलो जल्दी? पेनेट्रेशन। समझ रहे हो मेरी बात को? जब भी आउटर शेल का रीजन जो है इनर शेल के रीजन में घुस जाए, आउटर शेल का रीजन इनर शेल के रीजन में घुस जाए, हम उसे क्या बोलते हैं? बोलो जल्दी, बोलो बोलो क्या बोलते हैं? पेनिट्रेशन। तो this is not something new, this is something penetration. देख लीजिए एक बारी पेनिट्रेशन, एक बारी दिमाग को शांत करके पहले देख लीजिए, समझ लीजिए कि पेनिट्रेशन एग्जैक्टली है क्या।
फटाफट से। पेनिट्रेशन मेरे भाई, इसे ही हम पेनिट्रेशन कहते हैं, इसे ही हम पेनिट्रेशन कहते हैं। देख लिया, समझ रहे हो? ये जो था ये वन एस का ऑर्बिटल, ये टू एस का ऑर्बिटल। तो अगर पेनिट्रेशन को डिफाइन करना हो तो कैसे डिफाइन करेंगे? तो पेनिट्रेशन को ऐसे डिफाइन किया जाता है, whenever electron density of, electron density of, जिसे इलेक्ट्रॉन क्लाउड भी कहा जाता है, electron density of outer, outer orbital occupy, ये क्यों ना लग जाए इसलिए मैं इसको वापस मिटा दे रहा हूं, occupy the region of, the region of inner, inner orbital, the phenomena is known as, phenomena is known as, phenomena is known as, is known as penetration. क्या कहा जाता है इसे? पेनिट्रेशन, घुस जाना, कब्जा कर लेना। समझ रहे हो मेरी बात को? अंदर घुस गया, वो किसके रीजन में घुसा? वन एस वाले ऑर्बिटल के रीजन में घुसा है, समझ रहे हो? इसी को हम क्या बोलेंगे? बोलो बोलो, पेनिट्रेशन। वन एस था, पहले उसकी बाउंड्री थी, इलेक्ट्रॉन डाला, न्यूक्लियस ने खींच के सिकोड़ दिया, पक्की बात है। अब टू एस था, बड़ा था, उसमें भी इलेक्ट्रॉन डाला, अब जैसे ही इलेक्ट्रॉन डाला न्यूक्लियस उसको भी खींचेगा, जैसे ही खींचेगा तुरंत ये भी क्या हो गया, सिकुड़ गया, समझ रहे हो? लेकिन जब ये सिकुड़ा तो ये किसके रीजन में आ गया चचा? ये वन एस ऑर्बिटल के रीजन में आ गया, वन एस ऑर्बिटल के रेंज में आ गया, वन एस ऑर्बिटल के अंदर आ गया, अतिक्रमण कर लिया, वहां पे कब्जा कर लिया, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं? Penetration. This is, this concept is known as what? Penetration. समझ रहे हो? किसी के रीजन में जाके अतिक्रमण कर लेना, कब्जा कर लेना, घुस जाना, that is called penetration. Penetration का मतलब ये होता है यार घुस जाना, समझ रहे हो मेरी बात को? कब्जा कर लेना, ऑक्यूपाई कर लेना, समझ रहे हो? अतिक्रमण कर लेना, समझ रहे हो? तो इसे ही हम क्या कहते हैं? पेनिट्रेशन। अब बात आती है सर ये शील्डिंग क्या है, ये क्या है आखिर ये शील्डिंग? तो बेटा आपको शील्डिंग भी समझाते हैं थोड़ा सा। क्यों समझा रहे हो ये सारी बातें? क्योंकि ये सारी छोटी छोटी चीजें आपकी आगे आएंगी और मैं चाहता नहीं हूं कि आगे चल के पीरियोडिक प्रॉपर्टीज पढ़ते वक्त आपको ये सारी समस्याएं आए, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि शील्डिंग क्या है, पेनिट्रेशन क्या है और ये सारी बातें, क्योंकि इन सब का यूज आना है। इसको ऐसे मत लीजिएगा कि हम फालतू की चीजें पढ़ रहे हैं, नहीं बेटा, आगे चल के आप देख लेना जेड इफेक्टिव जैसे ही शुरू होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, देखना कितना बड़ा रोल आएगा इनका, ठीक है। चलिए देख लिया आप लोगों ने, चलिए आगे चलते हैं। अगले पेज पे हम यहां पे क्या समझने वाले हैं? पेनिट्रेशन तो हमने समझ लिया सर, अब हम समझने वाले हैं शील्डिंग। क्या समझने वाले हैं? शील्डिंग। क्या समझने वाले हैं? शील्डिंग। अब देखो बेटा, मान लो मैंने कहा, मैंने कहा कि सेकंड शेल ले लिया और सेकंड का एस और पी सबशेल ले लिया, सेकंड शेल ले लिया और सेकंड का एस और पी सबशेल ले लिया। फिर से सुनो, सेकंड शेल ले लिया और सेकंड का एस और पी सबशेल ले लिया। फिर से सुनना, सेकंड शेल लिया और सेकंड का एस और पी सबशेल ले लिया। तो ऑब्वियस है न्यूक्लियस से उनकी दूरी क्या होगी, बराबर होगी। मान लीजिए ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस से मैंने क्या ले लिया, 2s ले लिया और 2p की डिस्टेंस ऑलमोस्ट क्या होगी, बराबर होगी। ये जो डिस्टेंस होगी ये क्या होगी, बराबर होगी, क्योंकि दोनों के लिए जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, जो कि साइज ऑफ ऑर्बिटल के बारे में बताता है हमें, जो कि डिस्टेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन के बारे में बताता है, वो क्या है, वैल्यू सेम है। एन की वैल्यू दोनों के लिए सेम है। अब समझना, ये मैंने ले लिया एक न्यूक्लियस, ये समझने की कोशिश करो, ये मैंने ले लिया न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अराउंड ये क्या ले लिया मैंने, ये मैंने ले लिया, एक मिनट सॉरी, न्यूक्लियस ले लिया और न्यूक्लियस के अराउंड हमने क्या ले लिया, देखो यहां पे ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अराउंड एस ले लिया और न्यूक्लियस के अराउंड ही हमने क्या ले लिया बेटा, पी ले लिया। क्या ले लिया, पी, है ना, ये न्यूक्लियस है। अब न्यूक्लियस के अराउंड ही हमने क्या ले लिया, पी ले लिया। एक मिनट, है ना, समझने की कोशिश करो। अब एक बार समझो, एक डंबल है और एक स्फेरिकल है, ठीक है, इसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन छोड़ो, इसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन छोड़ो। ये पी ऑर्बिटल है और ये कौन सा ऑर्बिटल है, एस ऑर्बिटल। सुनो, ये कौन सा है, एस ऑर्बिटल, और ये कौन सा है, पी ऑर्बिटल। पक्की बात है, एक है एस और एक कौन सा है, पी। मैंने अपने हाथ में, एक हाथ में क्या ले रखा है, एक हाथ में क्या ले रखा है, एस, और एक हाथ में ले रखा है पी, समझ रहा हूं? तो एक है एस और एक कौन सा है, पी। अब दोनों के अंदर मैंने क्या छोड़ दिया, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, समझ रहा हूं मेरी बात को? अब तुम समझो कि जो एस ऑर्बिटल है, एस वाला है और ये क्या है, पी है। समझने की कोशिश करो, एस पे न्यूक्लियस जो है वो हर डायरेक्शन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचेगा, समझ रहे हो? अब देखो सिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन जिसको पता है उसको मस्त मजा आ जाएगा इस टॉपिक के अंदर। अब देखो ये हर डायरेक्शन से क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा। क्या करेगा बेटा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा। क्या करेगा बोलो बेटा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा हर डायरेक्शन से, हर डायरेक्शन से मेरे भाई, ऊपर से, आजू से, बाजू से, आगे से, पीछे से, जहां कहीं से भी, जहां कहीं से भी, जहां कहीं से भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिलेगी खींच लेगा। अरे हाँ ना बोलो, पक्की बात है, खींच लेगा। जब ये खींचेगा तो हर डायरेक्शन से सिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन क्लाउड होने की वजह से ये हर डायरेक्शन से सिमेट्रिकली खींचा जाएगा, और सिमेट्रिकली खींचा जाएगा तो सिमेट्रिकली सिकुड़ेगा। अरे बोलो यार, सिमेट्रिकली सिकुड़ेगा, पक्की बात है। जबकि अगर मैं पी की बात करूं तो पी की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आइदर स्लोप साइड है या स्लोप साइड है, दोनों में से कहीं भी रह सकती है, समझ रहे हो मेरी बात को? तो यहां पे जब खींचा जाएगा, मैं पेन का कलर चेंज करके आपको बता रहा हूं, जब यहां पे खींचा जाएगा या तो यहां से, समझने की कोशिश करो, या तो यहाँ से, हाँ या ना, पक्की बात है, बोलो। तो जब ये खींचा जाएगा तो एक बात बताओ, सिकुड़ेगा ज़्यादा कौन, पिचकेगा ज़्यादा कौन? सिद्ध भाषा में बोलूँ तो यार सिकुड़ेगा ज़्यादा कौन, बोलो बोलो, और फैलेगा ज़्यादा कौन? ऑब्वियस है जो ये 2s है, ये 2s जो है, ये 2s जो है, ये न्यूक्लियस के थोड़ा करीब आ जाएगा। अरे आ जाएगा या नहीं आ जाएगा, बोलो भाई, आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? अरे हाँ ना बोलो। 2s के थोड़ा करीब आ जाएगा। और जो P है, और जो P है, अब उस पर क्या हो जाएगा बोलो जल्दी। जब ये सिकुड़ गया, जब ये सिकुड़ गया तो अब सिचुएशन कैसी दिखेगी? ये रहा S, पहले इसकी बाउंड्री हुआ करती थी, पहले ये ऐसा हुआ करता था, पहले ये ऐसा हुआ करता था, ये वो बाउंड्री हुई करती थी, अभी ये सिकुड़ गया है ना। और जो P है वो P अभी भी कैसा रहेगा बोलो जल्दी, P जो रहेगा वो अभी भी ऐसा ही रहेगा। अरे हाँ ना बोलो, ये P जो रहेगा ये अभी भी ऐसा ही रहेगा, पक्की बात है, बोलो हाँ या ना। अब समझने की कोशिश करना मेरे भाई, इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, ये P वाले इलेक्ट्रॉन के ऊपर धक्का लगाएँगे या नहीं लगाएँगे? क्यों? क्या तुम पॉजिटिव हो तो पॉजिटिव को देख के मुस्कुराओगे? नहीं मुस्कुराओगे। क्या तुम नेगेटिव हो तो नेगेटिव को देख के मुस्कुराओगे? नहीं मुस्कुराओगे। लेकिन पॉजिटिव नेगेटिव को देख के हमेशा मुस्कुराता है, तुमसे बेहतर कौन जानता है इस बात को। पॉजिटिव जो है वो नेगेटिव को देख के हमेशा मुस्कुराएगा, क्योंकि दोनों अपोजिट चीजें हैं और दो अपोजिट चीजों के बीच में अट्रैक्शन होता है। इसीलिए तो तुमको पढ़ाई जो है वो तुम्हारा जीवन बनाने के लिए, लेकिन अभी बना नहीं रहे हो, है ना। तो ऐसी चीजें मत करो। नेचर में जो है ना नेगेटिव चीजें अपने से ज्यादा अट्रैक्ट होती है। देखो समझो, तुम लोग बड़े पॉजिटिव लोग हैं, है ना, नेगेटिव तुम्हारी तरफ आ रही है और तुम भी उसे देख के मुस्कुरा रहे हो, समझ रहे हो, या आ रहा है तो तुम भी उसे देख के मुस्कुराओ। मत मुस्कुराओ भाई, डिस्ट्रैक्शन नेगेटिविटी है। तुम तो नेगेटिव थे ही नहीं, तुम तो बचपन से पॉजिटिव हो यार। तुम तो मतलब जब से पैदा हुए तब से पॉजिटिव हो, तुम कभी नेगेटिव हो ही नहीं सकते। दिक्कत ये नेगेटिव तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ रहा है। अब तुम्हें कैसे छुड़ाना है इस बात के लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, दो घंटे एकदम मस्त तरीके से बैठ के सुनना पड़ेगा, एक घंटे मस्त तरीके से बैठ के सुनना पड़ेगा और रिवाइज करना पड़ेगा। छत पे जाओ नोट्स हाथ में लेके और पूरे छत पे घूम घूम के, पूरे छत पे घूम घूम के पूरे जोश में पढ़ाई करो, समझ रहे हो। पेनिट्रेशन क्या है, एजीम्यूथल क्या है, प्रिंसिपल क्या है, chemistry क्या है, एटम क्या है, समझ रहे हो मेरी बात को। ये सारी चीजें करनी है। चलिए खैर मुद्दे की बात पे आते हैं। पहले इसकी बाउंड्री ये थी, अब इसकी बाउंड्री सिकुड़ चुकी है, पक्की बात है, बोलो हाँ। जैसे ही सिकुड़ी, अब एक बात बताओ, क्या ये रिपल्सन लगाएगा या नहीं लगाएगा? अरे इसके अंदर भी नेगेटिव, इसके अंदर भी नेगेटिव, बोलो हाँ या ना। तो ये इसके ऊपर धक्का लगाएगा, धक्का धक्का, अरे बोलो यार, पक्की बात है। और जब ये धक्का लगाना शुरू करेगा तो यहाँ पे इसकी बाउंड्री मेरे भाई फैल जाएगी। क्या कर जाएगी बोलो जल्दी, फैल जाएगी। मतलब कि न्यूक्लियस से और दूर कौन चला जाएगा, न्यूक्लियस से और दूर कौन चला जाएगा, न्यूक्लियस से और दूर कौन चला जाएगा, तो न्यूक्लियस से और दूर जो चला जाएगा वो क्या चला जाएगा, टू पी। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई मेरे भाई? इसको तो पकड़ के इसने सिकोड़ा, जैसे ही ये करीब आया, हर तरफ से इलेक्ट्रॉन पे क्या लग रहा था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा था, ये करीब आया। अब इसने क्या किया, पी वाले इलेक्ट्रॉन पे क्या करना शुरू कर दिया, धक्का लगाना शुरू कर दिया। अब वो फैल जाएगा, फैल जाएगा मतलब न्यूक्लियस के करीब कौन आ गया, 2s, और न्यूक्लियस से दूर कौन चला गया, 2p। समझ रहे हो? तो यही सिमेट्रिकल नेचर, जो एस ऑर्बिटल के अंदर जो सिमेट्रिकल नेचर है ना बेटा, जो सिमेट्रिकल नेचर है ना, यही रिस्पॉन्सिबल होता है सर किस चीज के लिए, यही रिस्पॉन्सिबल होता है डीजेनरेसी के लॉस के लिए। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, पहले इनकी एनर्जी अगर मैंने देखा बराबर थी, आजकल वो एनर्जी अब क्या हो गई है, मुझे यह बताओ मेरे भाई। जैसे जैसे न्यूक्लियस से दूरी बढ़ती जाएगी एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल भी बढ़ता जाएगा। क्या याद करो, बताया था या नहीं बताया था? अगर मैं कहूँ कि यह दूर जा चुका है तो कहीं ना कहीं 2p की एनर्जी अब 2s से ज्यादा होगी, जो कि हम कहाँ सीख रहे थे, कहाँ सीख रहे थे, एजीम्यूथल क्वांटम नंबर के अंदर। कहाँ सीख रहे थे मेरे भाई, एजीम्यूथल क्वांटम नंबर के अंदर। तो एक बार इसको देख लीजिए, फिर हम आगे चलते हैं। फटाफट से इसको फटाफट देख लीजिए। नोट कर लिया बेटा, है ना, पक्की बात है। चलें आगे। देखो यहाँ पे पहले अगर मैं बात करूँ, अब ये 2s और 2p की एनर्जी बराबर नहीं होगी, अब बराबर नहीं होगी। This is something called what, shielding. क्या कहा जाता है, शील्डिंग। ऐसे समझो कि अपन ने क्या लिया, हेलोजन बल्ब ले लिया, उसके ऊपर मोटा कपड़ा बिछा दिया, मोटा कपड़ा बिछा दिया, मोटा कपड़ा बिछा दिया मेरे भाई, तो वो पूरी रोशनी को बाहर निकलने से रोक लेगा। पूरी तो नहीं रोक पाएगा, लेकिन काफी हद तक रोशनी को क्या करेगा, रोकेगा। अच्छा बुरा मत मानो, प्रकाश को रोकेगा, समझ रहे हो? अच्छा चलो लाइट को रोकेगा, समझ रहे हो मेरी बात को? वो रोकेगा, वो पहुँचने ही नहीं देना चाहेगा बाहर तक। एक बात तो, एक हेलोजन बल्ब आपने जलाया, पक्की बात है समझना, हेलोजन बल्ब जलाया, पूरे कमरे में क्या हो गई, रोशनी हो गई। अब उसके ऊपर मोटा, अरे दर्रा जानते हो ना, दर्रा गाँव में बोला जाता है दर्रा, है ना, छोटो छोड़ो, ऐसे ही समझो कि मोटी चादर जानते हो ना, मोटी चादर लाके उस पर एक काम करो, लपेट दो। लपेट दोगे तो क्या अब उतनी रोशनी रहेगी कमरे के अंदर? नहीं रहेगी, नहीं रहेगी मेरे भाई, नहीं रहेगी। तो वैसा ही तो है कि अब देखो पहले क्या था, पहले अगर मैं बात करूँ ये दोनों पे अट्रैक्शन लगा रहा था, लेकिन चूँकि इस पे अट्रैक्शन ज्यादा लग रहा था तो ये सिकुड़ गया, सिकुड़ गया तो अब इसने क्या कर लिया है, न्यूक्लियस को पूरी तरीके से सराउंड कर लिया है। न्यूक्लियस को क्या कर लिया, बोलो जल्दी, सराउंड कर दिया। सराउंड कर देगा तो न्यूक्लियस चाह के भी, न्यूक्लियस चाह के भी अपना पूरा अट्रैक्शन बाहर वाले पे नहीं लगा पाएगा, चाह के भी अपना पूरा अट्रैक्शन बाहर वाले पे नहीं लगा पाएगा, नहीं लगा पाएगा मेरे भाई। ये वो मोटी चादर है जो कि हेलोजन के प्रकाश, रोशनी, लाइट जो कहना चाहो कह लो, उसको रोक रही है बाहर जाने से 100%। तो ये क्या है कि जैसे ही चादर लगी, अब ये बाहर वाले इलेक्ट्रॉन पे उतना अट्रैक्शन नहीं लगा पाएगा। This is something called शील्डिंग। क्या कहा जाता है? शील्डिंग। इसी में पढ़ाया जाएगा कि एस ऑर्बिटल सबसे बढ़िया शील्ड करते हैं, उसके बाद पी वाले, उसके बाद डी में प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन, उसके बाद एफ में। कहा जाएगा एस और पी की शील्डिंग क्या होती है? अच्छी होती है। पी और डी के शील्ड, सॉरी एस और पी की शील्डिंग अच्छी होती है, डी और एफ की शील्डिंग क्या होती है? पुअर होती है, क्योंकि वो न्यूक्लियस से उतना दूर होते चले जाते हैं। खैर वो सारी बातों पर जब चर्चा करने का समय आएगा तो हम करेंगे। अभी बस मैंने आपको बताया पेनिट्रेशन क्या है, शील्डिंग क्या है। क्या मेरी बात समझ में आई? चलिए अब इसी के साथ चलते हैं आगे। पेनिट्रेशन और शील्डिंग के बाद अब हम जो आते हैं दैट इज डायगोनल रूल। अब डायगोनल रूल समझना बड़ा आसान हो जाएगा। देखो अब ये सब तुम्हें चीजें आती हैं काफी हद तक। कैसे आती हैं सर? बेटा एक बात बताओ, K is equal to one, L is equal to two, M is equal to three, N is equal to four, O is equal to five, ठीक है, P is equal to six. ये क्या है? शेल। ये क्या है? शेल। अब हर शेल के अंदर सबशेल पाया जाता है, तो मेरे भाई एक शेल के अंदर कितने सबशेल पाए जाते हैं? तो एक शेल के अंदर ऑब्वियस है सर एक ही सबशेल पाया जाएगा, वो कौन सा होता है? One S. दूसरे शेल में दो सबशेल पाए जाएंगे, कौन कौन से? एक होगा टू एस और एक कौन सा होगा? टू पी। ठीक है, पक्की बात है, बोलो हाँ या ना? टू एस और टू पी। तीसरे में कितने पाए जाएंगे? तीन, थ्री एस भी पाया जाएगा, थ्री पी भी पाया जाएगा, थ्री डी भी पाया जाएगा। सर चौथे शेल में क्या क्या पाया जाएगा? चार सबशेल, फोर एस भी पाया जाएगा, फोर पी भी पाया जाएगा, फोर डी भी पाया जाएगा, फोर एफ भी पाया जाएगा। फाइव के अंदर सर फाइव एस भी पाया जाएगा, फाइव पी भी पाया जाएगा, फाइव डी भी पाया जाएगा, फाइव एफ भी पाया जाएगा। समझ रहा हूं मेरी बात को? फाइव जी भी पाया जाएगा। मैं लिख नहीं रहा हूं, काम नहीं है अपने को। सिक्स के अंदर सिक्स एस भी पाया जाएगा, छह सबशेल पाए जाएंगे सर, सिक्स पी भी पाया जाएगा, सिक्स डी भी पाया जाएगा, सिक्स एफ भी पाया जाएगा, सिक्स जी भी पाया जाएगा और सिक्स एच भी। अगर मैं बोलूं कि अगर यही सेल नंबर मैं सेवन ले लेता हूं, ठीक है, आई से रिप्रेजेंट किया जाता है वैसे तो, लेकिन जानने की जरूरत नहीं है। तो यहां पे ये क्या पाया जाएगा? सेवन एस भी पाया जाएगा, seven P, seven D, seven sorry seven F, seven G, seven H, आगे ऐसे ही पाया जाएगा। समझ रहा हो? खैर मुद्दे की बात यह है, यहां पे समझने की कोशिश करो, डायगोनल रूल क्या कहता है। डायगोनल रूल क्या कहता है? पहले तो एक बात बताओ, इसके लिए एक काम करो, n प्लस एल की वैल्यू निकालते हैं। N की वैल्यू यहां पे कितनी है? वन, L की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। यहां पे कितना आ गया? वन। यहां पे कितनी हो जाएगी बोलो जल्दी? N की वैल्यू टू है, L के लिए अब यहां पे लिख दे रहा हूं वापस से, ये S P D F G H, हालांकि जी एच का अभी काम नहीं आना है अब अपने को, है ना, वो केवल समझाने के लिए मैंने बताया था, लेकिन फिर भी यहां पे L की वैल्यू S के लिए जीरो, P के लिए वन, D के लिए टू, F के लिए थ्री। अब देख बेटा, टू एस के लिए अगर n प्लस एल की वैल्यू मैं निकालूं तो n प्लस एल के लिए मल्टी इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज में n प्लस एल की वैल्यू बढ़ेगी। अब आओ अब आओ अब आओ, अरे याद करो यार, n प्लस एल की वैल्यू बढ़ेगी, n प्लस एल की वैल्यू बढ़ेगी, n प्लस एल की वैल्यू बढ़ेगी तो एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल भी बढ़ता जाएगा।
और लोवेस्ट से हाईएस्ट की तरफ इलेक्ट्रॉन की फिलिंग होती है। यही बात तो बोली थी किसने? बोलो बोलो, अबाउ ने यही बात बोली थी या नहीं बोली थी? N plus multi electronic species के अंदर N plus L की वैल्यू बढ़ेगी, N plus L की वैल्यू बढ़ेगी, N plus L की वैल्यू बढ़ेगी। अरे N plus L की वैल्यू बढ़ेगी तो एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल भी बढ़ेगा और लोवेस्ट से हाईएस्ट की तरफ इलेक्ट्रॉन की फिलिंग की जाती है। वो अबाउ जो साइंटिस्ट नहीं था, जो एक जर्मन वर्ड है जिसका मतलब है बिल्डिंग अप। क्या मतलब है बोलो बेटा? बिल्डिंग अप। ठीक है, अब सुनो, N plus L की वैल्यू सबके लिए निकालते हैं। तुमको पता है S के लिए L की वैल्यू कितनी होती है? जीरो बटा सन्नाटा। अरे बोलो भैया, टू प्लस जीरो कितना हो जाएगा? दो, है ना? ऑब्वियस है वन एस से ज्यादा एनर्जी किसकी हो गई? टू एस की। अभी मैंने आपको समझाया कैसे, अभी मैंने पीछे इसीलिए शील्डिंग और पेनिट्रेशन का कंसेप्ट आपको समझाया। खैर इतना डीप नहीं जानना है, अपने को n plus L के नियम से ही निकाल लेंगे। इसके लिए बताओ कितना हो जाएगा? टू प्लस एल की वैल्यू पी के लिए कितनी होती है? वन, तो टू प्लस वन कितना हो जाएगा? थ्री। मतलब टू एस से ज्यादा एनर्जी किसकी हो गई? टू पी की। मतलब सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा? वन एस में, then to S में, then to P में। अब आगे आ जाओ। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करता हूं, इसके लिए थ्री प्लस एस के लिए एल की वैल्यू जीरो, नंबर कितना आ गया? थ्री। पक्की बात है। इस थ्री पी के लिए अगर मैं बात करूं तो यहां पे कितना आ जाएगा? थ्री। पी के लिए एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन, तो यहां पे नंबर कितना आ गया? Four. N plus L rule से निकाल रहे हैं। एन क्या है सर? वो जो नंबर दिख रहा है। एल क्या है? जो मैंने वैल्यू दे रखी है, that is principal quantum number plus azimuthal quantum number से हम क्या डिसाइड कर रहे हैं? अबाउ के थ्रू जाते हुए हम क्या डिसाइड कर रहे हैं? एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल, कि लोवेस्ट से हाईएस्ट की तरफ कैसे फिलिंग होती है। खैर यहां पे थ्री डी के बारे में बताओ। थ्री डी का मतलब क्या हो गया? थ्री, और डी के लिए एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी? टू फाइव। पक्की बात है, बोलो आया ना। अभी देखना यहाँ पे बड़ा मजेदार कंसेप्ट है, कुछ भी रटने वाला जैसा नहीं है बेटा, कुछ नहीं रटने वाला जैसा है। मैं आपको लॉजिकल लेके चल रहा हूं सारी चीजें, इसलिए गौर से सुनिए। यहां देखो सवाल यह होता है कि 4s के लिए अगर मैं वैल्यू निकालूंगा तो 4s के लिए वैल्यू कितनी आ गई? जीरो, नंबर कितना आ गया? फोर। ठीक है, मैं एक काम करता हूं, कलर चेंज कर देता हूं, कंफ्यूजन ना हो तुम्हें। ठीक है, यहां 4p के लिए अगर हम बात करें बेटा तो ये फोर और पी के लिए एल की वैल्यू कितनी होती है? वन, नंबर कितना आ गया? फाइव। समझ रहा हो मेरी बात को? पक्की बात है। देखो n plus L की वैल्यू इसके लिए भी फाइव आ रही है, n plus L की वैल्यू इसके लिए भी फाइव आ रही है। अब बताइए सर मुझे कि मैं थ्री डी में पहले इलेक्ट्रॉन दूंगा या फोर पी में? मैंने तुमको कहा था, मैंने तुमको कहा था, मैंने तुमको कहा था, याद करो कि n plus L की वैल्यू अगर बढ़ती है तो एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल बढ़ता है, लेकिन अगर किन्हीं दो लोगों के लिए, किन्हीं दो स्पीसीज के लिए अगर n plus L की वैल्यू सेम आ जाए तो तुम क्या चेक करोगे? N चेक करोगे। N की वैल्यू यहाँ फोर है और n की वैल्यू यहाँ थ्री है, तो 4p में इलेक्ट्रॉन जाने से पहले कहाँ जाएगा? 3d में जाएगा। अब दूसरी बात सुनो कि सर 3d और 4s में कहाँ इलेक्ट्रॉन जाएगा पहले, 3d और 4s में कहाँ इलेक्ट्रॉन पहले जाएगा? तो जवाब क्या है बेटा कि देखो यहाँ पे ये n प्लस एल की वैल्यू कितनी आ रही है? चार, और ये n प्लस एल की वैल्यू कितनी आ रही है? पाँच। एनर्जी किसकी ज्यादा? इसकी ज्यादा। तो इलेक्ट्रॉन बाद में कहाँ भरा जाएगा? यहाँ पे। पहले कहाँ भरा जाएगा? यहाँ पे। समझ रहे हो? अरे n प्लस एल की वैल्यू इसके लिए कम है, उसके लिए ज्यादा है। अरे है या नहीं है ये मुझे बताओ। तो इलेक्ट्रॉन लोवेस्ट से हाईएस्ट की तरफ, अरे बोलो ना यार, लोवेस्ट से हाईएस्ट एनर्जी वाले की तरफ भरा जाता है, तो लोवेस्ट एनर्जी किसकी? इसकी। हाईएस्ट किसकी? इसकी। तो लोवेस्ट से हाईएस्ट की तरफ जाएगा। 4s में पहले इलेक्ट्रॉन आएगा, 3d में बाद में। खैर आगे चलते हैं, यहाँ 4d के अंदर आ जाते हैं। 4d के अंदर बोले तो n प्लस एल की वैल्यू 4, d के लिए l की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 2, नंबर कितना आ गया? 6। पक्की बात है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ 4f के लिए तो 4 प्लस एफ के लिए एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 3, नंबर कितना आ गया? 7। तो पहले 4d में इलेक्ट्रॉन जाएगा या 4f में? ऑब्वियस है 4f में जाएगा। ठीक है, आगे चलो, आगे देखो यहाँ पे, यहाँ पे 5s के लिए तो डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ 5 प्लस जीरो नंबर कितना आ जाएगा बेटा जी? 5। 5p के लिए कितना आ जाएगा यही वैल्यू? 5 प्लस 1 कितना आ जाएगा? 6। पक्की बात है। 5d के लिए अगर मैं यहीं पे बात करूँ तो 5d के लिए 5 प्लस 2 कितना आ जाएगा नंबर? 7। 5f के लिए अगर मैं बात करूँ तो ये कितना आ जाएगा? 5 प्लस थ्री, यहाँ पे कितना आ जाएगा? 8। ऐसे करके n प्लस एल रूल से आप निकाल सकते हैं। अब मैं आपको इलेक्ट्रॉन की फिलिंग के बारे में समझाने जा रहा हूँ। आपको पता है एनर्जी ऑर्डर आप डिसाइड कर सकते हो, समझ रहे हो? मैंने तुमको बताया था कि सबसे पहले n प्लस एल देखना है, n प्लस की l plus n plus L की वैल्यू जिसके लिए ज्यादा, एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल उसके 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 लिए ज्यादा। जिसके लिए n प्लस एल की वैल्यू ज्यादा उसके लिए energy of orbital, energy of orbital ज्यादा। ठीक है, अगर मान लीजिए if n प्लस एल की value same, if n plus N की वैल्यू क्या हो जाती है? सेम, जैसे कि अभी यहाँ पे हुआ था 4p के लिए और 3d के लिए n प्लस एल की वैल्यू क्या हो गई बेटा? सेम हो गई। n plus L, n plus L, n plus L, n plus L की वैल्यू 5, n प्लस एल की वैल्यू 5। अगर n प्लस एल की वैल्यू सेम हो गई तो हम कैसे डिसाइड करेंगे? Same, then decide, then decide The energy of orbital, the energy of orbital, energy of orbital, energy of orbital, decide the energy of orbital by by n, by n। किससे आप डिसाइड करोगे? N से। किससे डिसाइड करोगे बोलो बेटा? N से। चलो अब इसी के बेसिस पे आखिर कैसे इलेक्ट्रॉन की फिलिंग की जाती है उस बातों को मैं आपको समझाने जा रहा हूं, ठीक है। तो चलिए यहां पे देखते हैं बेटा, यहां पे अगर हम बात करें, समझने की कोशिश करना। सबसे पहली चीज देखो, कहीं पे भी इलेक्ट्रॉन जो भरा जाता है, पीरियड कहीं पे भी जो शुरू होता है वो एनएस से शुरू होता है, एनपी पे समाप्त होता है। बीच में क्या आता है? एन माइनस वन डी आता है, और क्या आता है? एन माइनस टू एफ आता है। ऐसे ही एन माइनस थ्री जी आएगा। अब एन क्या है? एन जो है वो ये नंबर है। कौन सा नंबर है सर? ये नंबर है आपका। ये जो नंबर है ना, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। समझ रहे हो मेरी बात को? आगे अगर हम चलें, यहां पे देखो, सबसे पहले ये क्या है? वन एस, ठीक है, उसके बाद टू एस, उसके बाद थ्री एस, उसके बाद फोर एस, उसके बाद फाइव एस, उसके बाद सिक्स एस, ठीक है। एक मिनट थोड़ा और ऊपर लिख लेते हैं, इतने में हो नहीं पाएगा ये, एक मिनट इसको पहले हटाते हैं। यहां पे देखो one S, two S, three S, four S, five S, six S, seven S, ठीक है। यहां पे क्या आ जाएगा? टू पी, यहां पे क्या आ जाएगा? थ्री पी, यहां पे क्या आ जाएगा? फोर पी, यहां पे क्या आ जाएगा? फाइव पी, यहां पे क्या आ जाएगा? सिक्स पी, यहां पे क्या आ जाएगा? थ्री डी, यहां पे क्या आ जाएगा? फोर डी, यहां पे क्या आ जाएगा? फाइव डी, और यहां पे मैं लेके चल रहा हूं फोर एफ। इतने में आपका electronic configuration पूरा हो जाएगा। आपको पता है वन एस से ज्यादा एनर्जी किसकी थी? टू एस की। अगर तुम आप यहां पे आके देखो तो वन और टू, वन एस और टू एस में एनर्जी किसकी ज्यादा है? टू एस की। टू एस और टू पी में एनर्जी किसकी ज्यादा है? टू पी की, क्योंकि इसके लिए वैल्यू क्या आ रही है? एन प्लस एल की ज्यादा आ रही है, और एन प्लस एल की वैल्यू ज्यादा, एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल ज्यादा, ठीक है। तो वन एस से ज्यादा एनर्जी टू एस की और टू एस से ज्यादा एनर्जी टू पी की, टू पी से ज्यादा एनर्जी थ्री एस की, अरे बोलो भाई, और थ्री एस से ज्यादा एनर्जी थ्री पी की, समझ रहे हो मेरी बात को? थ्री पी से ज्यादा एनर्जी फोर एस की, क्यों सर? एन प्लस एल की वैल्यू यहां कितनी आई? फोर, एन प्लस एल की वैल्यू यहां कितनी आई? फोर। अगर एन प्लस एल की value same, then decide the energy of orbital by n। अब एन की वैल्यू कहां ज्यादा है? यहां ज्यादा, यहां फोर है और यहां पे कितनी है? थ्री है। तो थ्री पी से ज्यादा एनर्जी फोर एस की, समझ रहा हो मेरी बात को? अब फोर एस के लिए एन प्लस एल की वैल्यू कितनी है? फोर, और थ्री डी के लिए कितनी है? फाइव। तो यानी फोर एस से ज्यादा एनर्जी थ्री डी की। अब थ्री डी के लिए एन प्लस एल की वैल्यू फाइव, फोर पी के लिए भी एन प्लस एल की वैल्यू कितनी हो गई? फाइव। लेकिन एन की वैल्यू यहां तीन है और एन की वैल्यू यहां चार है, तो थ्री डी और फोर पी में ज्यादा किसका होगा ये मुझे बताओ। थ्री डी और फोर पी में ज्यादा एनर्जी किसका होगा? ऑब्वियस है फोर पी का होगा। यानी थ्री डी के बाद इलेक्ट्रॉन कहां आएगा? फोर पी में आएगा, समझ रहे हो? तो यहां पे ऐसे ही इलेक्ट्रॉन की फिलिंग की जाती है। आगे चलते हैं, देखिए सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा? वन एस में। जब वन एस का डब्बा पेट भर जाएगा, पेट भर के ये इलेक्ट्रॉन खा लेगा, तब वो दूसरे शेल में एंट्री मारेगा।
That is 2s। कहां पे? 2s। अब 2s जब भर जाएगा तब वो एंट्री मारेगा कहां पे बेटा? 2p में। कहां मारेगा? 2p में। अब 2p का जब डब्बा भर जाएगा तब वो कहां आएगा? 3s। और अगर 3s का भी जब डब्बा भर गया, अब देखो s के अंदर मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन? 2। P के अंदर मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं? 6। D के अंदर कितने भरे जाते हैं बोलो जल्दी? 10। और F के अंदर कितने भरे जाते हैं? 14। ये आप लोगों को पता है। तो यहां जब दो इलेक्ट्रॉन आ गया, इसका पेट भर गया, इसने कहा भाई पहले शेल एकदम फुल हो चुके हैं, पहला शेल एकदम फुल हो चुका है, तब इलेक्ट्रॉन अगर आगे भरना है तो कहां भरोगे? 2s में, क्योंकि 1s से ज्यादा एनर्जी किसकी है? 2s। लोवेस्ट से हाईएस्ट एनर्जी वाले की तरफ फिलिंग की जाती है। लोवेस्ट एनर्जी इसकी थी, हाईएस्ट इसकी थी, तो लोवेस्ट से हाईएस्ट की तरफ इलेक्ट्रॉन की फिलिंग की जाएगी। जब 3s का पेट भर जाएगा तो ये इलेक्ट्रॉन कहां से जाएगा मेरे भाई? यहां पे अगर मैं बात करूं 3p कहां जाएगा ये बोलो जल्दी? 3p में जाएगा। अब 3p के बाद फिर कहां जाएगा? 4s। 4s के बाद 3d, then 4p, then कहां जाएगा? 5s। तुम एनर्जी ऑर्डर निकाल के देखना घर पे, तुम्हें बड़ा मजा आएगा, है ना। घर पे जब खाली रहो, किसी की याद आ रही हो, पढ़ाई को, पढ़ाई में मन ना लग रहा हो, उस समय आप अपना ये खोल लेना और यहां पे आप लिखना शुरू कर देना, मजा आना शुरू हो जाएगा जीवन में। समझो यहां पे ये ऐसे इस तरीके से फिलिंग की जाती है और इसे हम कहते हैं डायगोनल रूल। क्या बोलते हैं? डायगोनल रूल। क्या बोलते हैं? Diagonal rule. याद रखने का तरीका, एस का मतलब ऐसे याद रखो स्कूल, पी का मतलब पब्लिक यानी आप, डी का मतलब देहाती, एफ का मतलब फिर से देखो यार इसको ऐसे मत लेना, ये बातों को दिल से लेने वाली बात नहीं होती है। मैं हूं, ठीक है, मैं तो हूं, ये देहाती मैं खुद के लिए यूज करता हूं, ठीक है। समझो ना, समझने की कोशिश करो, दिल पे बातें नहीं लेना है ना कि सर ने ऐसा बोल दिया। नहीं भाई, मैं आपको नहीं बोल रहा हूं, मैं खुद को बोल रहा हूं, ठीक है। मैं इन सबसेल को बोल रहा हूं, मैं अपनी chemistry को बोल रहा हूं, है ना। हाँ, तुम हिस्सा बनना चाहते हो तो बन सकते हो, बहुत बहुत स्वागत होगा, ठीक है। खैर मुद्दे की बात क्या है, देखो पहले इलेक्ट्रॉन कहां गया, यहां पे देखो, एक काम करता हूं दूसरा कलर ले लेता हूं, ये वाला ले लूं। हाँ देखो रानी पिंक व्हाइट के साथ सूट करेगी। यहां पे देखो ये क्या है, वन एस। क्या है बोलो बेटा, वन एस मतलब स्कूल। देन इलेक्ट्रॉन कहां गया, स्कूल स्कूल। कहां गया, स्कूल स्कूल। उसके बाद कहां गया, पब्लिक स्कूल। कहां गया, स्कूल स्कूल पब्लिक स्कूल। देखो यार वैसे तो ये मुझे रटाना नहीं चाहिए क्योंकि मैंने आपको समझाया है, लेकिन फिर भी कि हाँ दूसरा तरीका भी जान लो जैसे हम याद कर सकते हैं, केवल उस लिए बता रहा हूं। School school public school, public school, देहाती पब्लिक स्कूल, है ना, जहां पे हम chemistry सीखने जाते हैं, देहाती पब्लिक स्कूल, पक्की बात है, फिर से देहाती पब्लिक स्कूल, समझ रहे हो? School school public school public school, देहाती पब्लिक स्कूल, देहाती पब्लिक स्कूल, फिर से देहाती पब्लिक स्कूल। क्या मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? यही एनर्जी ऑर्डर होता है, वन एस से ज्यादा टू एस, टू एस से ज्यादा टू पी, टू पी से ज्यादा थ्री एस, थ्री एस से ज्यादा, बताओ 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 बताओ, three P, then three P से ज्यादा फोर एस, फोर एस से ज्यादा थ्री डी, फोर डी से, सॉरी थ्री डी से ज्यादा फोर पी, फोर पी से ज्यादा फाइव एस। तुम एन प्लस एल से निकाल सकते हो चाहो तो, समझ रहे हो मेरी बात को? तो यहां पे इलेक्ट्रॉन की जो फिलिंग होती है वो डायगोनल रूप से होती है। School school public school public school, देहाती पब्लिक स्कूल, देहाती पब्लिक स्कूल, फिर से देहाती पब्लिक स्कूल, जहां पे हम क्या सीखने जाते हैं, chemistry. अब अगर मैं बात करूं, ये जो एसपीडीएफ है ये क्या है बेटा, तो ये है आपका सबशेल। क्या है बोलो बेटा, सबशेल। इस सबशेल के अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने आते हैं, तो एस के अंदर मैक्सिमम कितना आता है बोलो जल्दी, बोलो बोलो, एस के अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना आएगा, बोलो बोलो, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन। पहले ऑर्बिटल लिखते हैं, एस के अंदर ऑर्बिटल कितना होगा और उसके बाद मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, कितना मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन ये रख सकता है, तो इसके अंदर एस के अंदर वन, पी के अंदर अगर बात करें तो दो, सॉरी तीन ऑर्बिटल, और डी के अंदर अगर मैं बात करूं तो पांच ऑर्बिटल, और एफ के अंदर अगर मैं बात करूं तो सात ऑर्बिटल। कैसे निकाला आपने, टू एल प्लस वन वाले रूल से। एल की वैल्यू इसके लिए जीरो, इसके लिए वन, इसके लिए टू, इसके लिए three, two L plus one वाले से निकाल सकते हो आप नंबर ऑफ ऑर्बिटल। अब मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, एक डब्बे में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, दो, तो एस में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना आएगा, दो, पी में कितना आएगा, छह, डी में कितना आएगा, दस, एफ में कितना आएगा बोलो बेटा, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। मैक्सिमम यही इलेक्ट्रॉन आएंगे। ठीक है, ये डायगोनल रूल आपको समझ में आया, पक्की बात है। इसको एक बार देख लीजिए, मैं हट जा रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें या फिर आप पॉज करके नोट करना चाहते हैं, आप नोट कर लीजिए फटाफट फटाफट से, फटाफट मेरे भाई। नोट कर लिया है बेटा, पक्का? चले आगे चले, चलिए देखिए यहां पे ये डायगोनल रूल है ना, देख लो देख लो सारे देख लो, ठीक है। अब इसके बाद से अपन बहुत सारी चीजें अभी सीखेंगे, है ना। तो अपन ने ये जाना कि एसपीडीएफ के अंदर कैसे इलेक्ट्रॉन की फिलिंग की जाएगी। अब इसी बेसिस पे हम चलते हैं थोड़ा सा आगे, और थोड़ा सा आगे चलने से पहले एक क्वेश्चन आपके सामने लेके आए, if n is equal to nine then calculate the orbital in a period and total electron. देखो बेटा, सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, जब भी ऐसा सवाल आ जाए कि ये आपको मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के कुछ वैल्यू दे दी गई और बोला इसके अंदर ऑर्बिटल बताइए, इसके अंदर आप क्या बताइए, इलेक्ट्रॉन बताइए, बड़ा आसान होता है। क्या करना है, सिंपल सी बात सुनो। अगर वो नंबर दो तरीके का हो सकता है, या वो नंबर क्या होगा, ऑड होगा, या वो नंबर क्या होगा बेटा, इवन होगा। क्या होगा बोलो जल्दी, या वो नंबर क्या होगा, ऑड होगा, या फिर वो क्या होगा, इवन होगा, है ना। अब अगर ऑड हुआ तो आपको क्या करना है, फॉर्मूला क्या लगाना है, that is N plus one divided by two का होल स्क्वायर। अगर वो नंबर इवन हुआ तो क्या लगाना है? N plus two divided by two का होल स्क्वायर। आपको यही नंबर लगाना है। अब समझने की कोशिश करो मेरी बात को कि आप इससे जब निकालोगे तो आपको क्या पता चल जाएगा? Number of orbital. Number of orbital निकालने के लिए, नंबर ऑफ ऑर्बिटल निकालने के लिए क्या निकालने के लिए? नंबर ऑफ ऑर्बिटल निकालने के लिए आपको क्या करना है? एन प्लस वन का होल स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है। अब यहां पे देखो एन की वैल्यू क्या है? नाइन, जो कि कैसा नंबर है, ऑड है या इवन है, ये मुझे बताओ। ऑड नंबर है, ऑड के लिए क्या लगा है? Nine plus one divided by two का होल स्क्वायर, है ना। तो नौ एक दस, दस डिवाइडेड बाई दो कितना हो गया? पांच, पांच का स्क्वायर कितना हो जाएगा बोलो? पच्चीस। यानी कि यहां पे समझो पच्चीस कितने ऑर्बिटल होंगे? पच्चीस। और एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन आता है? बोलो बोलो कितना आता है? दो। तो पच्चीस इंटू दो कितना हो जाएगा? मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जब हमसे पूछा जाएगा मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, तो हम कर सकते हैं पच्चीस इंटू दो कितना हो गया? पचास। समझ रहे हो मेरी बात को? मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे? पचास। ऑर्बिटल कितने होंगे बोलो जल्दी। ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू अगर नाइन्थ पीरियड होगा तो उसके अंदर कैलकुलेट करके बताइए कितने ऑर्बिटल पाए जाएंगे और कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे। अगला सवाल है, if n is equal to 10 then calculate the number of electron in period and um, total elect sorry electron in period, sorry ये थोड़ा सा क्वेश्चन में एरर आ गया है, है ना। Total electron in a period बताना है, ठीक है। तो n is equal to 10, 10 कैसा नंबर है बोलो जल्दी? इवन। तो 10 प्लस टू, फॉर्मूला क्या लगेगा? 10 plus two divided by two का होल स्क्वायर कितना हो गया? दस प्लस दो बारह, बारह डिवाइडेड बाई दो छह, छह का स्क्वायर कितना होता है? छत्तीस। मतलब नंबर ऑफ ऑर्बिटल कितने होंगे? थर्टी सिक्स होंगे। अब हमसे क्या पूछा जा रहा है? मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन बताइए। क्या बताइए? मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन। तो यहां पे कितना हो जाएगा? छत्तीस इंटू दो, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन, एक रुपए में मैक्सिमम दो टॉफी, तो छत्तीस रुपए में मैक्सिमम बोलो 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 सेवेंटी टू। क्या मेरी बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। सेवेंटी टू इलेक्ट्रॉन्स इसके अंदर पाए जाएंगे। क्या ये बात समझ में आई या नहीं आई? नंबर ऑफ ऑर्बिटल निकालना है, नंबर पहचानो, ऑड है या इवन है, फॉर्मूला आपको बस सिंपल सा लगाने आना चाहिए। खैर चलिए हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये देख लीजिए एक बारी, देख लीजिए, है ना। आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन है, if n is equal to three then calculate the orbital in period and total electron. बताइए तो क्या हो जाएगा, बोलो जल्दी। थ्री के लिए बोलो बोलो, three plus one divided by two का होल स्क्वायर, ठीक है। नंबर ऑफ ऑर्बिटल अगर अपन निकाल रहे हैं, एक मिनट ये क्या हो रहा है, नंबर ऑफ ऑर्बिटल ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, three plus one four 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 divided by two कितना हो गया, दो का स्क्वायर कितना हो गया, चार। मतलब कितने ऑर्बिटल पाए जाएँगे थर्ड शेल में, बोलो जल्दी, बोलो बोलो कितने पाए जाएँगे टोटल, बोलो कितने पाए जाएँगे थर्ड वाले में। तो यहाँ पे चार आ गया। अब total number of electron third shell में कितने हैं टोटल ऑर्बिटल, चार, फोर इंटू क्या कर दिया टू, ये कितना आ जाएगा एट इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम। चलो n is equal to value four रख रखी है, तो ये क्या हो जाएगा four plus two divided by two का होल स्क्वायर। यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर प्लस टू कितना हो गया सिक्स, सिक्स डिवाइडेड बाई टू कितना हो गया, बोलो बोलो थ्री, और थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन। टोटल ऑर्बिटल कितने आएँगे इसके अंदर नौ, और नौ ऑर्बिटल आएँगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बताइए तो नाइन इंटू टू कितना हो जाएगा एटीन इलेक्ट्रॉन आ जाएँगे। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? पक्की बात है, बोलो हाँ या ना। अब चलो थोड़ा सा एक और बात तुम्हें समझाते हैं, यहाँ पे समझने की कोशिश करो। तुमको ऐसा नहीं लग रहा है कि पहला शेल कब भर जा रहा है, ये मुझे बताओ। पहले शेल में तो पी सबशेल है ही नहीं, पी की शुरुआत ही कहाँ से हो रही है, दूसरे से। अब देखो यहाँ पे एन एस, एन बोले तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, शुरुआत कहाँ से हुई, एन एस से, ठीक है, एन एस से शुरुआत हुई। यहाँ पे शुरुआत कहाँ से हुई, सेकंड शेल कब शुरू हो रहा है, कहाँ से और खत्म कहाँ हो रहा है, एन एस से। एन की वैल्यू अगर दो है तो ये एन एस से शुरू हो रहा है और एन पी पे ही खत्म हो रहा है, पक्की बात है, बोलो है ना। जब थ्री एस के थर्ड शेल में तुम फिलिंग करने जा रहे हो तो एन एस से शुरू हो रहा है और खत्म कहाँ पे हो रहा है ये मुझे बताओ, एन पी पे खत्म हो जा रहा है, पक्की बात है। जब तुम फोर्थ शेल में जा रहे हो एन एस से शुरू हो रहा है, पक्की बात है, एन पी पे खत्म हो जा रहा है, समझ रहे हो। जैसे ही शेल नंबर बदला तुरंत वो तो बदल ही गया ना शेल, शेल कहाँ मतलब फिलिंग कहाँ स्टॉप हो रही है उस शेल की। तो ये देखो एन एस, एन की वैल्यू फोर मानी तो एन एस से शुरू हुआ, एन पी पे समाप्त हो गया, क्योंकि इसके बाद तो क्या हो जाएगा, इसके बाद तो एन प्लस वन आ गया ना। यहाँ पे देखो ये क्या है, एन एस से शुरुआत हुआ, एन पी पे समाप्त हुआ, बीच में क्या आया, थ्री डी आया। फोर एस से शुरू हुआ, एन एस से शुरू हुआ, फोर पी पे खत्म हुआ, एन पी पे खत्म हुआ, पक्की बात है। एन की वैल्यू चार मान रहा हूँ, एन एस से शुरू हुआ, एन पी पे खत्म हुआ, बीच में क्या आया है, फोर एस की फिलिंग हुई, देन किसकी हुई, three D, then four P की, तो बीच में क्या आया, थ्री डी आया। थ्री डी कब आएगा, N minus one D, N minus one D. N की वैल्यू कितनी है, चार, चार में जब एक घटाओगे तो क्या बनेगा, थ्री डी। यानी एन एस से शुरुआत होगा, एनपी पे समाप्त होगा और बीच में क्या आएगा, एन माइनस वन डी आएगा। क्या आएगा बोलो बेटा, एन माइनस वन डी आएगा। आगे अगर हम बात करें तो समझने की कोशिश करना यहां पे फाइव एस में एन एस से एन की वैल्यू पांच, तो फाइव एस से शुरू हुआ, एन एस से शुरुआत हुआ, एनपी पे समाप्त हुआ, बीच में क्या आया, फोर डी। फोर डी कब आएगा, N minus one D, N minus one D, पक्की बात है, बोलो आया ना। अब देखो यहां पे एन एस से शुरुआत हुआ, एनपी पे समाप्त हुआ, पक्की बात है। बीच में क्या आया? फोर एफ। फोर एफ का मतलब एन की वैल्यू कितनी है? छह। छह में से कितना घटाओ कि फोर आ जाए, तो ए छह माइनस दो यानी N minus two F, N minus two F, N minus two F. D कौन सा यूज हुआ है? तो छह में से कितना घटाओ पांच आ जाए, तो अगर छह एन, एन की वैल्यू छह है तो छह माइनस एक मतलब N minus one D, N minus one D. तो हमेशा जब भी हम किसी की शुरुआत करते हैं बेटा, तो एन एस से शुरू होता है, एन पी पे समाप्त होता है, बीच में जो आता है that is N minus one, N minus one D आता है, और क्या आता है बेटा? एन माइनस टू एफ आता है। देखो एन एस से शुरुआत हुआ, एन पी पे समाप्त हुआ, समझने की कोशिश करो। यहां पे एन एस से शुरुआत हुआ, एन एस से शुरुआत हुआ और एन पी पे समाप्त हुआ, एन एस से शुरुआत हुआ, एन पी पे समाप्त हुआ, एन एस से शुरुआत होती है और एन पी पे समाप्ति होती है। यहां पे एन एस से शुरुआत हुआ, यहां पे एन पी पे समाप्त हुआ, और बीच में क्या आया बोल बेटा, बीच में क्या आया, बीच में क्या आया बोलो बेटा, ये क्या आ गया? एक मिनट कलर रेड ले लेते हैं। बीच में क्या आया? एन माइनस वन डी आया। क्या आया बोलो जल्दी? एन माइनस वन डी। कैसे सर? एन की वैल्यू कितनी है? चार। चार में से कितना घटाया तुमने? एक, तो फोर माइनस वन करोगे तभी तो तुम्हारा डी आ रहा है, मतलब four minus one, N minus one D, यानी कि ये क्या बन गया? थ्री डी। समझ रहे हो? अब ऐसे ही आगे देखो, ये थ्री डी कब आया? जब एन माइनस वन डी किया। अब अगेन देखो, एन एस से शुरुआत हुआ, एन पी पे समाप्त हुआ, डी कौन सा है? फोर डी। फोर डी बोले तो five minus one four D आएगा। समझ रहे हो मेरी बात को? Five minus one four D. तो एन एस से शुरुआत हुआ, एन पी पे समाप्त हुआ, बीच में क्या आया? एन माइनस वन डी आया। आगे देखो, एन एस से शुरुआत हुआ बेटा, एन पी पे समाप्त हुआ, डी कौन सा आया? N minus one, again five D है, एन की वैल्यू कितनी है? छह, छह माइनस एक, छह माइनस एक, छह माइनस एक, छह माइनस एक, डी आ रहा है। और एफ कौन सा आ रहा है? छह माइनस दो, छह माइनस दो, छह माइनस दो, आंसर छह माइनस दो, अरे यार ये गलत लिख दिया, छह माइनस दो, छह माइनस दो, ये क्या हो गया? एफ हो गया। अब देखो ये क्या है, ये तो एन है, तो एन माइनस वन डी आ रहा है, और ये क्या है? एन माइनस टू एफ आ रहा है। यानी कि जो ज-, इसको फॉर्मूला कहो periodic table का या कुछ भी कहो, ये सब कुछ तुम्हें यही electronic configuration इसी के थ्रू लिखना है। समझ रहा हूं? एनएस से शुरुआत होगी, एनपी पे समाप्ति होगी, और बीच में क्या आएगा बेटा जी? एन माइनस वन डी आएगा और एन माइनस टू एफ आएगा। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? बोलो यार, पक्की बात है? नहीं समझ में आई हो तो फिर से वापस से एक बारी लेक्चर पीछे थोड़ा सा कर लो और वापस से देख लो। मुझे लगता है कि अब आपके दिमाग में घुस जानी चाहिए। मैं फिर से बोल दे रहा हूं, एनएस से शुरुआत, एनपी पे समाप्ति। देखो अब बोर्ड भी कह रहा है मिटा दो, मतलब और कितना गंदा करोगे। एन एस से शुरुआत, एनपी पे समाप्ति, एन एस से शुरुआत, एनपी पे समाप्ति, एन एस से शुरुआत, एनपी पे समाप्ति, बीच में एन माइनस वन डी आ रहा है। एन एस से शुरुआत, एनपी पे समाप्ति, बीच में, बीच में, बीच में N minus one D, N minus one D बोले तो फाइव माइनस वन, ये क्या आ गया, डी बोले तो फोर डी, समझ रहे हो। आगे देखो, एनएस से शुरुआत, एनएस से शुरुआत, एनपी पे समाप्ति, बीच में N minus one D, N minus two F. तो जब भी एफ लोगे तो एन माइनस टू लोगे, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को। तो इसी के साथ अगर हम बात करें, ये डायगोनल रूल था, डायगोनल रूल के अंदर इलेक्ट्रॉन की फिलिंग कैसे की जाती है ये हम सीखने वाले थे। अब इसी के साथ हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बेटा। तो हमने दो तीन सवाल किए। अब यहां के बाद अगर मैं आपसे बात करता हूं तो यहां के बाद अपन क्या करने वाले हैं वो देखिए। अब हम आते हैं electronic configuration. ये electronic configuration सीखने से पहले, ये electronic configuration पढ़ने से पहले मेरे भाई मैं कुछ बातें आपसे करना चाहूंगा, वो बातें सुनिए। जैसे कि सर क्या बातें करना चाह रहे हो बेटा जी, बेटा जी याद रखिएगा, एक एटम का जितना एटॉमिक नंबर होता है, एक एटम का जितना एटॉमिक नंबर होता है, एक एटम का जितना एटॉमिक नंबर होता है उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं उसके अंदर, न्यूट्रल एटम की बात कर रहा हूं, और उतने ही नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं, उतने ही नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं। यह बात बहुत पहले, वर्षों पहले लेक्चर नंबर वन के अंदर मैंने आपको बताया था। अगर आपको याद हो, क्वांटम नंबर शुरू करने से पहले मैंने इन्हीं बातों पे चर्चा की थी, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। आइए देखते हैं। जैसे कि मैं तुमसे बात करूं बेटा, एक हाइड्रोजन था, इनफैक्ट है, जिसका एटॉमिक नंबर होता है वन। कितना होता है मेरे भाई? इसका एटॉमिक नंबर वन होता है। तो एटॉमिक नंबर अगर वन है तो उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे, और अगर उतने ही इलेक्ट्रॉन होगी तो उतने की फिलिंग होगी। तो अब जब इसके लिए कॉन्फ़िगरेशन मैं लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा बेटा, बेटा, बेटा मेरे प्यारे बच्चे, ये देखो, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा? स्कूल में। कहां जाएगा? स्कूल में। देन वो कहां जाएगा? दूसरे स्कूल में। देन वो कहां जाएगा? पब्लिक में। फिर वो कहां जाएगा? तीसरे स्कूल में। तो अब चलिए उसी अनुसार हम इसकी फिलिंग करते हैं। तो बेटा जी यहां पे देखो, आप लोग सारे देखो, एटॉमिक नंबर वन कॉन्फ़िगरेशन क्या बनेगा लाला? वन एस वन। क्या बनेगा? One S one. हीलियम का एटॉमिक नंबर बेटा जी दो होता है, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या बनेगा? बोलो बोलो। वन एस का पेट कब भरेगा? जब इसको कितने इलेक्ट्रॉन मिलेंगे? नहीं नहीं, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए वरना मैं मानूंगा ही नहीं। तो यहां पे, यहां पे कितने इलेक्ट्रॉन? वन एस टू कितने हो जाएंगे बेटा जी? वन एस टू हो जाएगा। आजा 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 प्यारे बच्चे इधर आजा। लिथियम की अगर मैं बात करूंगा थ्री, बेरिलियम बोले तो फोर, बोरॉन बोले तो फाइव, अब उसके बाद से कार्बन बोले तो सिक्स, समझ रहे हो। उसके बाद अगर मैं बात करूं नाइट्रोजन बोले तो सेवन, फिर उसके बाद ऑक्सीजन बोले तो एट, फ्लोरीन बोले तो नाइन, नियॉन बोले तो टेन। अब उसके बाद अगर मैं बात करूं, देखो जरा गौर से, उसके बाद सोडियम बोले तो इलेवन, उसके बाद मैग्नीशियम बोले तो ट्वेल्व, ठीक है। तो यहां पे देखो अब सबका CONFIGURATION अपन लिखने जा रहे हैं, ठीक है। बहुत प्यारे तरीके से, बहुत तरीके से मैं तुम्हें समझाऊंगा बेटा, एकदम परेशान मत हो, एकदम शांति से बैठ जा तू, मस्त तरीके से सीख। देख बेटा लिथियम है, लिथियम का एटॉमिक नंबर कितना है? तीन, इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? तीन। अब दो इलेक्ट्रॉन तो तुम कहां भर दोगे? पहले शेल में। वन एस टू कंप्लीट हो चुका है। देखो पहला शेल कंप्लीट हो गया, पहला नोबल गैस आपके सामने आ गया, पहला शेल कंप्लीट हुआ। अब इलेक्ट्रॉन कहां एंटर करेगा? तीन इलेक्ट्रॉन है, दो तो भर दिए, बचा कितना? एक। अब एक जो है वन एस का पेट भर गया, कहता है अब नहीं खा पाऊंगा, पेट पूरा भर गया है मेरा, अब क्या करूं? अब और इलेक्ट्रॉन के लिए तुम्हें अगले शेल में जाना पड़ेगा। तो वन एस से ज्यादा एनर्जी किसकी होती थी? बोलो बेटा, वन एस से ज्यादा एनर्जी किसकी होती थी? वन एस का अगर पेट भर गया तो अब इलेक्ट्रॉन लेके कहां पहुंच जाओगे? टू एस में। जब तुम टू एस में जाओगे बेटा तो यहां पे जरा गौर से देखो, यहां पे ये क्या बन जाएगा? वन एस टू बन चुका है, दो इलेक्ट्रॉन जा चुके, बचा कितना? एक। तो अब क्या बनेगा? टू एस वन। क्या बनेगा बोलो बेटा? टू एस वन। अच्छा एस में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं? दो। एस में कितने आते हैं? दो। तो अब टू एस का पेट कब भरेगा? जब उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन डालोगे। तो आओ देखो, आओ बच्चों तुम्हें सुनाए, one s two, two s two, और ये क्या हो जाएगा? टू एस हो गया खत्म। अब वन एस खत्म, टू एस भी खत्म। अब कहां इलेक्ट्रॉन भेजें? तो वन एस के बाद टू एस, टू एस के बाद टू पी। आओ इधर देख लो, इधर देखो, इधर देखो, फिर से देखो, वन एस के बाद टू एस, टू एस के बाद टू पी। जब वन एस भी फिल हो गया, टू एस भी फिल हो गया, अब कहां इलेक्ट्रॉन डालोगे बेटा? टू पी के अंदर डालोगे। कहां डालोगे? टू पी के अंदर डालोगे। कहां डालोगे बोलो बेटा? टू पी के अंदर डालोगे। तो यहां पे देखो, यहां पे, यहां पे अगर मैं तुमसे बात करता हूं, देखो यहां पे सारे देखो, ये क्या हो जाएगा बोलो जल्दी। यहां पे टू पी वन क्या हो जाएगा, सॉरी यहां क्या होगा, सॉरी यहां पे होगा ना, one s two, two s two, चार इलेक्ट्रॉन भरे जा चुके, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है? पांच। तो अब कहां भरे जाएंगे? टू पी वन। सर ये पी का पेट कब भरेगा? पी का पेट कब भरेगा? जब छह इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। पी में मैक्सिमम कितने ऑर्बिटल? तीन। मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने आते हैं? छह। तो पी का पेट तब भरेगा जब छह इलेक्ट्रॉन। आगे ऐसे ही लिख के बताओ मुझे कार्बन का, इसका क्या हो जाएगा? One s two, two s two, two p two. आगे बोलो, अरे कितना? दो दो चार दो छह। समझ रहे हो मेरी बात को? अब सात इलेक्ट्रॉन आ गए तो अब कैसे भरोगे? One s two, two s two, two p three. पक्की बात है, बोलो हाँ या ना? अब कितने हो गए? देखो कैसे वेरीफाई किया, दो प्लस दो चार प्लस तीन सात हो गया। इसका ऑक्सीजन का लिख के बताओ कैसे लिखोगे? देखो One s two, two s two, two p four. पक्की बात है, बोलो हाँ या ना, पक्की बात है। सेकेंड शेल कब बंद होगा? टू पी पे जाके बंद हो जाता है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगला लिखो one s two, two s two, two p five. बस अब भरने वाला, बस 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 बस, ये देखो, ये देखो, one s two, two s two, two p six. और फाइनली एक और अचीवमेंट, सेकेंड शेल भी भर गया। पहले देख लो कॉन्फ़िगरेशन आराम से, two s two, two p six. S में मैक्सिमम दो आ सकता था, आ गया। पी में मैक्सिमम छह आ सकता था, आ गया। आ गया या नहीं आ गया? अब आ जाओ इधर देखो, इधर देखो, सेकंड शेल की शुरुआत टू एस से हुई थी, समाप्ति कहाँ पे हो गई? टू पी पे। तो जिन बच्चों के मन में ये थोड़ा बहुत भी संशय है, क्या है वो देखो कि सर एक बात बताइए, आपने कहा वन एस टू जब हुआ तो आपने कहा नोबल गैस, इसको क्यों नोबल गैस नहीं बोला जब टू एस टू हुआ तो? बेटा पहले शेल में केवल एस सब शेल था, वो भर गया। दूसरे शेल में दो सब शेल थे, एक एस था और एक पी था। जब तक दोनों भरेगा नहीं मेरे लाल, मैं कैसे मानूँगा उसे नोबल गैस? तुम बताओ, मान सकता हूँ क्या मैं? बोलो। अगर मान लो पहली क्लास में तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एबीसीडी सीखनी है, तुमने पेपर दिया, तुम पास हो गए। दूसरी क्लास में एबीसीडी भी सीखनी है, तुम्हें वन टू थ्री फोर भी सीखना है, जोड़ घटाव भी सीखना है, और तुम कहोगे नहीं हमको एबीसीडी सिर्फ आता है तो हमको पास कर दो, हम कैसे कर सकते हैं मेरे भाई, कैसे कर सकते हैं? समझ रहे हो मेरी बात को? खैर मुद्दे की बात करते हैं। अब जैसे कि ऐसे समझो कि मान लो जैसे तुम्हारी उम्र है अभी, है ना, अभी उम्र है तो हर उम्र में मतलब क्या होता है, थोड़ा हार्मोनल चीजें इंसान को मतलब डिस्ट्रैक्ट करती हैं अपने रास्ते से। अब तुम्हारी जो ऐसे समझो तुम्हारी शादी होनी है तो ऑब्वियस है तुम पसंद करोगे, ठीक है। अब तुम कह रहे हो पहले ही पापा के पास जाके या मम्मी के पास कि मम्मी मैंने पहले ही किसी को पसंद कर लिया है तो मेरी शादी कर दो। ये वैलिड नहीं ना है भाई, सिर्फ पसंद नहीं जरूरी है, क्राइटेरिया, एज और सारी चीजें, ठीक है कि अभी इतना तो छोटा हो, ठीक है। दूसरी चीज ये है कि अभी आपने जीवन में कुछ बड़ा अचीव किया नहीं है, अभी आप अग्रसर हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो वो मेहनत कीजिए भाई, ठीक है। इधर आइए, समझ रहे हैं। खैर मुद्दे की बात कि सर टू एस टू को हमने नोबल गैस क्यों नहीं माना, क्या ये लॉजिक क्लियर हो गया? अब देखो यहाँ पे नियॉन को हमने क्यों माना, क्योंकि सेकंड शेल भर चुका है। अब अब यहाँ पे देखो बेटा, अब देखो, अब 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 आगे आ जाओ। अगर मान लीजिए सर वन एस भर गया, टू एस भी भर गया, टू पी भी भर गया, अब इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा? थ्री एस में। थ्री एस में जब भर जाएगा तो कहां जाएगा? थ्री पी में। समझ रहे हो मेरी बात को? थ्री एस में भरेगा तो फिर कहां जाएगा? थ्री पी में। तो चलिए अब इसी के साथ आगे चलते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे यहां पे देखो, देखो बेटा सोडियम का एटॉमिक नंबर 11, तो यहां पे हम क्या बोलेंगे one s two, two s two, two p six, यहां पे क्या हो गया थ्री एस वन। क्या हो गया बोलो बेटा थ्री एस वन। क्या मेरी बात समझ में आई? One s two, two s two, two p six, three s one हो गया, पक्की बात है। अब देखो कितने इलेक्ट्रॉन, दो दो चार छह दस एक ग्यारह हो गए। अब समझने की कोशिश करो, ग्यारह इसका एटॉमिक नंबर था और इसका एटॉमिक नंबर ग्यारह होने की वजह से यहां पे इलेक्ट्रॉन कितने आ गए, ग्यारह आ गए। जब मैं मैग्नीशियम का लिखने जाऊंगा मेरे लाल, तो ये क्या बनेगा one s two, two s two, two p six, और ये क्या बन जाएगा थ्री एस टू बन जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात को? अच्छा, अगर क्या सर मैं इसको चाहूं तो चूंकि ये नियॉन जैसा दिख रहा है, जब मैं इसको देखूंगा और इसको देखूंगा, यहां वन एस है, यहां पे भी, यहां टू एस, यहां पे भी, यहां टू पी, यहां पे भी, जब मैं इन दोनों को देखूंगा तो ये सेम सेम नजर आ रहा है, ये दोनों सेम सेम नजर आ रहे हैं। तो क्या डायरेक्ट मैं ऐसे लिख दूं सर, ऐसे लिख दूं, ब्रैकेट में नियॉन लिख देता हूं और आगे लिख देता हूं थ्री एस वन। हाँ लिख दे बेटा, बिल्कुल सही बात है। ये किसका रिप्रेजेंटेशन बता रहा है, ये बता रहा है तेरा सोडियम का, समझ रहे हो, सोडियम का electronic configuration. तो यानी कि सर हम इसको ऐसा भी तो लिख सकते हैं सर कि ऐसे एक काम करते हैं, एक डब्बा बनाते हैं, ठीक है, और इस डब्बे के अंदर नियॉन को डालते हैं और यहां लिख देते हैं थ्री एस टू। अरे हाँ भाई बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल बढ़िया बात तुमने कर दी यार, बिल्कुल लिख सकते हो, समझ रहे हो मेरी बात को। खैर अब हम आगे चलते हैं, थोड़ा सा आगे चले, बोलो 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 बोलो, अरे बोलो यार। चलो यहां पे आते हैं, यहां पे देखो मेरे लाल, यहां पे अगर मैं तुमसे बात करता हूं, एल्यूमिनियम एटॉमिक नंबर थर्टीन, उसके बाद से क्या हो जाएगा बोलो जल्दी, सोडियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम सिलिकॉन, उसके बाद क्या हो जाएगा फॉस्फोरस, उसके बाद क्या हो जाएगा सल्फर, उसके बाद क्या हो जाएगा क्लोरीन, और उसके बाद क्या हो जाएगा आर्गन, ठीक है, उसके बाद क्या हो जाएगा पोटेशियम, उसके बाद क्या हो जाएगा कैल्शियम। पहले ये लिख के बताओ मेरे को, फटाफट लिख के बताइए आप लोग, एक मिनट का पॉज लीजिए प्रॉपर और इसको लिख के बताइए मुझे, इसको लिख के बताइए, मैं पानी पी लेता हूं तब तक। चले बेटा कर लिया, करें, आइए देखिए, आइए इधर देखिए, सारे लोग सारे लोग सारे लोग सारे लोग आ जाओ फटाफट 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 आ जाओ। देखो सबसे पहले वन एस टू, बचा कितना इलेक्ट्रॉन ग्यारह, अब क्या लिख दिया टू एस टू, बचा कितना इलेक्ट्रॉन नौ, उसके बाद क्या बचा टू पी सिक्स, बचा कितना इलेक्ट्रॉन बोलो, इसमें से कितने चले गए छह दो आठ दो दस, दस चले गए, बचे कितने तीन। अब तीन के लिए क्या लिखोगे, ये तो पहला शेल, ये क्या हो गया दूसरा शेल, अब क्या लिखोगे थ्री एस टू, अभी भी कितने इलेक्ट्रॉन बचे थ्री एस टू के बाद भी इसका पेट थोड़ी अभी भर, इसका तो पेट भर गया, लेकिन क्या एक बात तो इसके अंदर सबशेल अभी और आएगा या नहीं आएगा, कौन आएगा थ्री पी वन।
तो ये क्या बन गया? आउटर शेल। इसे हम क्या बोलेंगे? आउटर। ये कौन सा हो गया? इनर। ये कौन सा हो गया? डीपर। समझ रहे हो मेरी बात को? आगे आ जाओ, इसका लिख के बताओ। पी का पेट कब तक नहीं भरेगा? जब तक उसमें कितने इलेक्ट्रॉन नहीं आ जाते? छह। तो ये देखो, one s two, two s two, two p six, three s two, three p कितना हो जाएगा? टू। ठीक है, आगे देखो, यहां पे one s two, two s two, two p six, three s two, three p three. समझ रहे हो मेरी बात को? आगे देखो कितना हो जाएगा, one s two, two s two, two p six, three s two, three p four. क्या बोलो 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 बोलो, सारे बोलो सारे बोलो, अरे बोलो बेटा जी। इसका कितना हो जाएगा? One s two, two s two, two p six, three s two, three p five. पक्की बात है, बोलो हाँ या ना? तो सर एक बात बताइए, आप इसको इतना क्यों लिख रहे हैं? आप इसको डायरेक्ट नियॉन काहे नहीं लिख रहे हैं? अरे लिख लो बेटा, कोई बात नहीं। इसको अगर मैं चाहूं, इसको अगर मैं चाहूं तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं? नियॉन लिख सकता हूं। कैसे लिख सकता हूं? देखो इसी के बाजू में यहां पे लिख के बता दे रहा हूं नियॉन, और ये क्या बन जाएगा बोलो जल्दी, थ्री एस टू, और ये क्या बन जाएगा? थ्री पी टू बन जाएगा। समझ रहे हो सर? ऊपर वाले को भी तो लिख सकते थे। हाँ माई बाप, हाँ दादा लिख सकते थे। ठीक है, इधर देखो, यहां पे जरा गौर से देखो, तो ऊपर वाले को काहे नहीं लिखा? अरे भैया लिख देना, मतलब तुम लिख देना, चलो तुम लिख दो, तुम्हारे लिए छोड़ा है, ये लिख दो। हाँ लिखो, अभी लिखो, पूरा लिखो। नियॉन, यहां पे क्या हो जाएगा? Three s two, three p one. खुश हो गए पक्का? आ जाओ इधर आ जाओ। यहां पे देखो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यहां पे neon three s two, three p three. मुझे पता है कि इस निर्जीव कैमरे के पीछे मुझे सजीव दिलों की धड़कनें सुन रही हैं, और वो बोर ना हो, वो चीजों को एंजॉय करते हुए सीखे एकदम मजे से, इसलिए सारी चीजें अपन एकदम मानना ही नहीं है। मैं, मैं तो तुम्हें एकदम पूरा महसूस कर पा रहा हूं यार, तुम्हारी धड़कनें मुझे सुनाई दे रही हैं यहां तक। समझ रहे हो मेरी बात को? पूजा, पढ़ाई पूजा होनी चाहिए, समझ रहे हो? तो यहां पे देखो, खैर आगे चलते हैं। थ्री पी फाइव हो गया। अब पी का पेट कब भर जाएगा? जब इसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे? छह। तो one s two, two s two, two p six, three s two, और यहां पे क्या हो जाएगा? थ्री पी सिक्स। अब जैसे ही थ्री पी सिक्स हुआ, आपको पता है ना बचवा, इधर देखो, इधर देखो, यहां पे थ्री एस से शुरुआत होता है और थ्री पी पे समाप्त हो जाता है। अरे कैसी बात कर रहे हो सर, ये थ्री डी कहां उड़ा ले गए? अबे गधे, फोर एस से शुरू होगा तब थ्री डी आएगा, देन फोर पी आएगा ना। अरे बोलो भाई, इसको मैं थोड़ा सा भाई क्लियर कर देता हूं, वरना तुम मतलब सर पे चढ़ जाओगे। नहीं नहीं, आपकी वजह से हमने गलती की। ठीक है, यहां पे देखो फोर एस जब भरा जाएगा, फोर पी पे समाप्ति होगी, तो फोर के साथ थ्री डी की फिलिंग की जाएगी। समझ रहे हो क्यों कहीं की जाएगी, इसका वजह मैंने प्रॉपर समझाया आपको। खैर आगे आते हैं, यहां पे देखो, यहां पे बेटा, यहां पे देखो, आर्गन के अंदर क्या हो जाएगा, ये थ्री पी सिक्स यानी तीसरा डब्बा भी समाप्त हो गया। अब डायरेक्ट अगर मैं करूं तो यहां पे देखो, अब तीसरा शेल भी क्या हो चुका है, तीसरा शेल भी फिल हो चुका है पूरी तरीके से। अब देखो इसका configuration, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, और यहां पे क्या हो जाएगा फोर एस वन। क्यों ये बताओ क्यों ऐसा किया आपने? ये देखो बेटा, ये देखो बेटा, यहां पे देखो थ्री पी जब, थ्री पी जब भर गया तब इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा, फोर एस में। अब फोर एस से शुरू होगा, फोर एस पहले भरा जाएगा, देन थ्री डी भरा जाएगा। क्या भरा जाएगा, four S then three D. क्या भरा जाएगा बोलो जल्दी, four S then three D भरा जाएगा, four S then three D भरा जाएगा। क्या भरा जाएगा बोलो बेटा, four S then three D, four S then three D, उसके बाद four P, four S then three D then four P. अब देखो जरा गौर से, यहां पे तरीके से सीखो, यहां पे देखो बेटा, यहां पे, यहां पे देखो तरीके से, ये क्या हो जाएगा, यहां पे one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, और ये क्या हो जाएगा फोर एस टू। लेकिन फोर एस के बाद कौन आएगा, थ्री डी आएगा। कौन आएगा, थ्री डी आएगा। कौन आएगा, थ्री डी। तो सर इसको चाहे पोटेशियम को तो हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं, कैसा बोलो बताओ सर। देखो ऐसा, ये समझो सर ये क्या है, अर्गन है। ये देखो सर ये और ये दोनों बातें सेम है, एकदम डिट्टो सेम है। हाँ बिल्कुल सेम है। तो सर मैं ऐसा कर लेता हूं कि आर्गन लिख के और डायरेक्ट अगर मैं ऐसे लिख दूं, आर्गन लिख के यहां पे फोर एस वन लिख दूं, तो सर क्या ये गलत होगा या ये सही होगा? तो सही होगा बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। और फोर आर्गन लिख के यहां पे क्या लिख दिया, फोर एस वन, तो ये सही है। आगे अगर मैं बात करूं सर, इसको अगर मैं आर्गन लिख के फोर एस टू लिख दूं तो, तो बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे आर्गन लिख के आप क्या लिख दीजिए, फोर एस टू लिख दीजिए। क्या लिख दीजिए बोले जल्दी, फोर एस टू लिख दीजिए, तो ये सही होगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या वाली बात नहीं, कोई परेशानी नहीं है बेटा, आप बिल्कुल लिख सकते हैं, समझ रहे हो। अब हम आगे चलते हैं डी की तरफ, ठीक है। हालांकि डी में हमको बहुत ज्यादा चीजें काम नहीं आनी है, सिर्फ थ्री डी के बारे में हमें नॉलेज होना बेहद जरूरी होता है, लेकिन उसके परे मैं सारी आपको इंफॉर्मेशन दे देता हूं। बेटा जब तुम थ्री डी लिखने जाओगे ना, तो जैसे ही डी फोर आएगा, अभी लिख के बताऊंगा, और डी नाइन आएगा, तो याद रखना ये एग्जिस्ट नहीं करता है, ये एग्जिस्ट नहीं करता है मेरे भाई, ये एग्जिस्ट नहीं करता है। तो डी फोर और डी नाइन जो होता है डू नॉट एग्जिस्ट। क्या एग्जिस्ट नहीं करता है बेटा? डू नॉट एग्जिस्ट, पक्की बात है।
अगर मैं बात करूं 4d के अंदर तो D3, D6, D9, क्या बोला आपने अभी? D6 आपने लिखा तो नहीं है बेटा। जब 12वीं क्लास में आप जाएंगे वहां डीएनएफ ब्लॉक खोलेंगे, अभी 11वीं में तो हो सकता है पुरानी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग गलत था, ठीक है। अगर मैं बात करूं ट्वेल्थ में जब आप जाओगे तो वहां पे क्लियरली मेंशन्ड है कि D6 एग्जिस्ट करता है। तो 4D के अंदर क्या एग्जिस्ट नहीं करता है? दैट इज D3 और D9 do not exist. क्या एग्जिस्ट नहीं करता है बेटा? D3 और D9 do not exist. ऐसे ही बेटा 5D के अंदर कुछ एग्जिस्ट नहीं करता, वो होता है D8। क्या होता है बोलो जल्दी? D8। ये D8 जो है ये डू नॉट एग्जिस्ट, ये डू नॉट एग्जिस्ट. ऐसे ही 6D के अंदर कौन नहीं एग्जिस्ट करता है बेटा? ऐसे ही 6D के अंदर D9 नहीं एग्जिस्ट करता है, D9 नहीं एग्जिस्ट करता है। तो सर इनकी जगह क्या होता है? तो इनकी जगह मेरे भाई D5 या D10 जो है, D5 या D10 जो है, ये क्या होते हैं? रिपीट होते हैं। क्या होते हैं बोलो बेटा? रिपीट होते हैं। क्या होते हैं? रिपीट होते हैं। क्या होते हैं? रिपीट होते हैं। इनकी जगह क्या रिपीट होता है? तो इनकी जगह D10 रिपीट होता है। क्या रिपीट होता है मेरे लाल? D10 रिपीट होता है। क्या रिपीट होता है? D10 रिपीट होता है। इसको कॉन्फ़िगरेशन में थोड़ा लिख के बताएंगे आप? बिल्कुल बताएंगे बच्चों, बिल्कुल बताएंगे। देखो मैंने कहा याद रखने वाला तो बेसिकली यही है। देखो मेन इंपॉर्टेंट जो है आपके लिए वो ये है, इंपॉर्टेंट ये होता है, ठीक है, इस पे हमें ज्यादा फोकस रखना होता है, ठीक है। बाकी चीजें और हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे जब हम चलते हैं बेटा तो यहां पे देखिए, सबसे पहले हमने 20 तक कर लिया था। 21 से लेके 30 तक के मेंबर कहां आते हैं? 23D में कौन आता है? 21 से लेके 30 तक के मेंबर, ये 3D सीरीज के मेंबर हैं। किसके मेंबर हैं? 3D सीरीज के। जब periodic table बताना शुरू करूंगा तो उसके अंदर डिटेल रूप से बताऊंगा कि कैसे हैं, ठीक है। तो चलिए यहां पे देखिए, यहां पे 21 से लेके 30 तक, 21 नंबर पे आता है स्कैंडियम। कौन सा आता है? स्कैंडियम। उसके बाद आता है टाइटेनियम 22 नंबर पे, उसके बाद आता है वेनेडियम 23 नंबर पे, उसके बाद आता है क्या? क्रोमियम 24 नंबर पे। उसके बाद से यहां पे अगर हम बात करें मैग्नीज, एक मिनट, मैग्नीज 25 नंबर पे, आयरन 26 नंबर पे, ये होते हैं, ठीक है। अब समझना, इनका कॉन्फ़िगरेशन लिखने जा रहे हैं। देखो बेटा क्या होगा, कितने इलेक्ट्रॉन है टोटल? 21 इलेक्ट्रॉन। 21 इलेक्ट्रॉन बोले तो 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, फोर एस टू, यहां तक की बात तो कोई दिक्कत ही नहीं। ये तो कितना बन गया, दो दो चार छह दस, दो बारह छह अट्ठारह, दो बीस, अभी हम पीछे लिख के आए। अब आगे इलेक्ट्रॉन कहां एंटर करेगा, फोर एस के बाद, फोर एस के बाद देख लो एक बार वापस दिखा देता हूं। फोर एस के बाद कहां एंटर करेगा बोलो बेटा, फोर एस के बाद वो एंटर करेगा थ्री डी में। कहां एंटर करेगा, थ्री डी में। डी का पेट कब भरेगा, जब उसके अंदर मैक्सिमम दस इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, दस इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। कितने आ जाएंगे बोलो लाल, दस इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। तो अब यहां पे देखो जरा गौर से, यहां पे जैसे ही मैं लिखूंगा इसका electronic configuration, देख बेटा यहां पे ये क्या हो जाएगा, थ्री डी वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थ्री डी वन हो जाएगा। अब ऐसी डी कब तक चलता रहेगा, जब तक कि दस नहीं हो जाता। जब तक कि दस नहीं हो जाता तब तक डी फुलफिल नहीं होगा। तो आइए लिखते हैं, इसका क्या हो जाएगा, one S two, two S two, अरे एक ही इलेक्ट्रॉन तो बढ़ा है, इक्कीस से एक ही इलेक्ट्रॉन तो बढ़ा है, बाईस से एक ही इलेक्ट्रॉन तो बढ़ रहा है, तो थ्री डी बढ़ाते जाओ बस। यहां पे देखो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d कितना हो जाएगा बोलो, टू हो जाएगा। आगे देखो यहां पे one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d three. अब गौर फरमाना मेरे भाई, गौर से देखना, मैंने तुमसे कहा है कुछ पल पहले कि थ्री डी के अंदर डी फोर एग्जिस्ट नहीं करता, थ्री डी के अंदर डी नाइन एग्जिस्ट नहीं करता। अब थ्री डी के बाद क्या आने वाला है वो देखो, थ्री डी थ्री के बाद थ्री डी फोर आने वाला है। अब थ्री डी फोर एग्जिस्ट तो नहीं करता। अगर मान लो, अगर मान लो लाला, यहां पे देखो, यहां पे एक मिनट, ये देखो, ये देखो, ये मजे वाली बात देखो यार, ये मजे वाली बात देखो, ये शानदार बात देखो, इधर देखो, सारे देखो, ये देखो, ये लाल जी इधर देखिए, one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, यहां तक तो कोई दिक्कत ही नहीं है। फोर एस टू अगर तुमने लिख दिया तो तुमको क्या लिखना पड़ जाएगा, थ्री डी फोर। क्यों? दो दो चार छह दस, दो बारह छह अठारह, दो बीस चार चौबीस गो इलेक्ट्रॉन है। अगर चौबीस गो इलेक्ट्रॉन है भैया तो आप कैसे लिखेंगे इसके अंदर, बताओ बताओ। चौबीस इलेक्ट्रॉन, थ्री डी फोर तो एग्जिस्ट ही नहीं करता। अब क्या करें, तो मेरे भाई एस का एक इलेक्ट्रॉन उठ के आगे जाएगा, यानी कि कहना यह चाहते हो आप, ये कहना चाहते हो आप कि यहां पे जो बनेगा वो बनेगा थ्री, सॉरी थ्री नहीं, थ्री पी सिक्स के बाद बनेगा जो फोर एस वन बनेगा और थ्री डी फाइव आएगा। हाँ बिल्कुल। अब देखो अभी भी इलेक्ट्रॉन गिनो, एक इलेक्ट्रॉन उठा के आगे भेज दिया क्योंकि डी फोर एग्जिस्ट करता ही नहीं है। एक इलेक्ट्रॉन उठा के कहां भेजा, आगे भेजा। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई, बोलो बेटा, पक्की बात है। तो यहां पे देखो दो दो चार छह दस, दो बारह छह अट्ठारह, एक उन्नीस पांच चौबीस। अभी भी एक बात तो, एक एटम का जितना एटॉमिक नंबर उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, उतने ही number of proton, that is why atom electrically neutral, क्योंकि जितना पॉजिटिव उतना ही नेगेटिव। तो यहां पे देखो ये थ्री डी फाइव है। अब थ्री डी फाइव देखो, यहां पे गौर से देखो, ये थ्री डी फोर नहीं बन सकता था, तो एक इलेक्ट्रॉन उठ के अंदर से कहां चला गया, आगे चला गया, अंदर नहीं, इनफैक्ट फोर एस से उठ के कहां गया, थ्री डी में गया, समझ रहे हो। अब देखो यहां पे अगला कॉन्फ़िगरेशन लिखो, अगला कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे बेटा तो ये देखो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, है ना, four s two, three d five बन जाएगा। कैसे सर? दो दो चार छह दस, दो बारह छह अट्ठारह, दो बीस पांच पच्चीस, समझ रहे हो? और इसका एटॉमिक नंबर कितना है, पच्चीस। अब अगेन इसको क्या बना दिया आपने, पच्चीस। अब तुम गौर से देखो, अगर तुम गौर से देखोगे बेटा, यहां पे, यहां पे देखोगे, यहां पे तरीके से देखो, आ, यहां पे, हाँ सॉरी एक मिनट, यहां पे तुम गौर से देखो और यहां पे तुम गौर से देखो, इसमें भी अगर मैं तुमसे बात कहूं तो ये थ्री डी फाइव और ये क्या है, थ्री डी फाइव, क्या रिपीट हुआ है या नहीं हुआ है ये मुझे बताओ। Three d five, three d five दो बार रिपीट हुआ है या नहीं हुआ है? डी फोर एग्जिस्ट नहीं करता है तो उसकी जगह डी फाइव रिपीट होता है। क्या बात समझ में आई? बोलो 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 भाई, बोलो भाई, डी फाइव रिपीट हुआ है या नहीं हुआ है? पक्की बात है। तो यहां पे, यहां पे कहां पे प्रॉब्लम आएगी? क्रोमियम के अंदर। कहां पे प्रॉब्लम आएगी? क्रोमियम के अंदर प्रॉब्लम आएगी। अगला देखो यहां पे क्या हो जाएगा, one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, और ये क्या हो जाएगा बोलो जल्दी, four s two three d, बोलो बोलो क्या हो जाएगा, थ्री डी सिक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थ्री डी सिक्स। अब अगेन प्रॉब्लम कहां आएगी, जहां पे डी नाइन आएगा। तो चलिए आगे लिखते हैं उसके कॉन्फ़िगरेशन को भी। यहां पे देखिए, यहां पे कहां आयरन तक हमने कर लिया था, उसके बाद कोबाल्ट, निकल, कॉपर और लास्ट में सबका बादशाह जिंक। समझ रहे हो मेरी बात को, सबका बाप जिंक है ना, जहां पे एंड हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पे देखो इसका होता है 27, इसका होता है 28, इसका होता है एटॉमिक नंबर 29 और इसका होता है बेटा जी 30। अब देखिए यहां पे तरीके से, तरीके से जब आप देखेंगे तो यहां पे क्या कॉन्फ़िगरेशन बनेगी, यहां पे कॉन्फ़िगरेशन बनेगी one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d क्या बन जाएगा, पीछे क्या बना था, पीछे क्या बना है थ्री डी सिक्स, अभी क्या बनेगा थ्री डी सेवन, क्या बनेगा थ्री डी सेवन। आ गया। यहां पे क्या बनेगा one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d eight, three d eight, three d eight. अब आगे एकदम से सतर्क हो जाइए, यहां पे देखिए one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, यहां पे क्या हो जाएगा बोलो जल्दी, थ्री डी। अब अगर फोर एस टू लिखा तो थ्री डी नाइन लिखना पड़ेगा। और बेटा मैंने आपको बताया थ्री डी के अंदर डी फोर और डी नाइन नहीं एडजस्ट करते, थ्री डी के अंदर डी फोर और डी नाइन नहीं एडजस्ट करते, डी थ्री के अंदर, सॉरी थ्री डी के अंदर डी फोर और डी नाइन नहीं एडजस्ट करते। पक्की बात है, बोलो हाँ या ना। तो अब यहां पे देखो जरा गौर से, यहां पे देखिए, यहां पे समझने की कोशिश कीजिए, ये क्या हो जाएगा, अगर मैंने फोर एस टू लिखा तो थ्री डी नाइन लिखना पड़ेगा, तो मैं क्या करूंगा, थ्री डी नाइन मैं लिख नहीं सकता हूं, तो मैं अंदर से एक इलेक्ट्रॉन उठा के कहां ले आऊंगा, बाहर ले आऊंगा, अंदर से एक इलेक्ट्रॉन उठा के बाहर ले आऊंगा। अब ये क्या बन जाएगा, थ्री डी नाइन बनने की बजाय थ्री डी टेन बन जाएगा, और ये क्या बन जाएगा, फोर एस वन। मेरे भाई अगेन देखिए इसके अंदर, अगेन इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आई या नहीं आई, D nine do not exist, मैं यहां मार्क कर दे रहा हूं, D nine do not exist, D nine do not exist, D nine do not exist, D nine do not exist. आइए जिंक पे आते हैं। जिंक पे मेरे भाई देखो यहां पे क्या होगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten हो जाएगा। अब गौर से देखो बेटा, गौर से, गौर से, गौर से, क्या डी टेन डी टेन दो दो बारी आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं? डी नाइन नहीं एडजस्ट कर रहा है और डी टेन दो बार रिपीट हो रहा है। कहवा कहवा, यहवा यहवा, कहवा कहवा, यहवा यहवा। देखो भैया, देखो बात बरोबर है कि नहीं है। यहां पे डी नाइन जो है वो एडजस्ट नहीं कर रहा और डी टेन रिपीट हो रहा है। यही बात मैंने आपको कहने की कोशिश की थी। क्या कहने की कोशिश की थी कि थ्री डी सीरीज के अंदर डी फोर और डी नाइन नहीं एडजस्ट करता है, फोर डी के अंदर डी थ्री और डी नाइन नहीं एडजस्ट करता है, फाइव डी के अंदर डी एट नहीं एडजस्ट करता है और सिक्स डी के अंदर डी नाइन नहीं एडजस्ट करता है। क्या ये बात आपको समझ में आई कि नहीं आई? बोलो बोलो फटाफट बता दो बेटा, पक्की बात है। अब सुनो मेरी बात को तरीके से सुनना। अब आपको फोर डी और फाइव डी घर पे खुद बैठ के ट्राई करना है, आपकी बुक में भी दिया गया है, है ना, उसको आपको खुद ही लिखना है, ठीक है। फोर डी और फाइव डी आप खुद से लिखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। यहां पे अगर मैं बात करूं बेटा, तो अगर अब अपन बात करें तो यहां पे देखो जरा गौर से, ये हमने कहा डी फोर और डी नाइन थ्री डी के अंदर एडजस्ट नहीं करते हैं। आपका होमवर्क क्या है, सॉरी होमवर्क क्या है अब आपका होमवर्क घर पे बैठ के जो आपको कार्य करना है, गृह कार्य, ठीक है, गृह कार्य, गृह कार्य, बचपन नहीं जाना चाहिए यार, गृह कार्य फोर डी और फाइव डी दोनों का लिखोगे, सिक्स डी का कोई मतलब नहीं है, ना भी लिखो तो चलेगा, ठीक है। इसी के साथ मैं आगे चलता हूं बेटा, अगले शुरुआत हो चुकी है अब periodic table की। जितना बेस बनाना था उतना हमने बहुत तरीके से पढ़ा, सीखा और बेस हमने काफी हद तक उसका प्रिपेयर कर लिया है। तो एक बारी पहले मैं आप मैं पीछे की स्लाइड लगा देता हूं, आप एक बारी देख लीजिए, तब तक मैं पानी पी लेता हूं और शुरू करते हैं अभी periodic table फटाफट से।
देख लिया? अब इधर देखो, इधर देखो बेटा, इधर देखते हैं, इधर समझिए periodic table है क्या सर? periodic table है क्या? Arrangement of element in tabular form in which similar property element are present in same group so that study of element become easier. इतनी बड़की बड़की लाइन नहीं समझ में आती है बेटा। देख periodic table क्या है ना, chemistry में जो नन एलिमेंट है, जो डिस्कवर्ड एलिमेंट है, ठीक है, जिनके बारे में हम जानते हैं, जिनके बारे में हमने डिस्कवरी की है, उनमें जिनकी प्रॉपर्टी सेम थी उनको सेम ग्रुप के अंदर टेबल्स के फॉर्म में अरेंज कर रखा है। मैथ की कॉपी देखे हो, मैथ की कॉपी ऐसे होती है। मैथ की कॉपी अगर मैं तुमसे बात करूं तो मैथ की कॉपी ऐसे होती है कि नहीं होती है? बोलो हाँ या ना, ऐसे होती है, पक्की बात है। वन टू थ्री फोर ऐसे ही लिखते जाते हो। मान लो तुमसे कहा जाए काउंटिंग लिखो और एक सीक्वेंस में लिखो, तो आप काउंटिंग कैसे लिखते जाओ? वन से लेके हंड्रेड तक, one then two then three then four then five then six then seven then eight then nine then ten, ऐसे ही लिखते चले जाओगे, पक्की बात है, बोलो हाँ या ना। तो periodic table क्या है? जो एलिमेंट आज तक chemistry में डिस्कवर हुए उनको टेबल्स के फॉर्म में अरेंज किया गया, जिनकी प्रॉपर्टी मैच कर रही थी, मतलब जो एक खानदान वाले थे। ऐसे समझो कि अगर मान लो, ऐसे समझने की कोशिश करो कि अगर मैं तुमसे बात करूं, समझने की कोशिश करना कि जिनकी प्रॉपर्टी सिमिलर थी, जो एक खानदान के थे, मतलब एक ही जैसा बिहेव शो कर रहे थे, उनको कहां पे रखा गया? सेम ग्रुप के अंदर, ठीक है। और उसी को हमने क्या कह दिया? Periodic table. दूसरा सवाल कि क्यों आया ये periodic table? अगर हौज पॉज रहता, हाइड्रोजन इधर रहता, हीलियम इधर रहता, लिथियम इधर रहता, तुम्हारे लिए पढ़ना आसान होता? नहीं होता ना। तो उसको समझने के लिए, उसको पढ़ने के लिए, उसकी स्टडी को आसान बनाने के लिए, उसके रिसर्च को आसान बनाने के लिए हमें इस periodic table को जन्म देना पड़ा। सर ये periodic table के अंदर कितने एलिमेंट डिस्कवर्ड हैं टोटल? तो 118 बेटा। कितने बोलो बोलो? 118। कितने बोलो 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 बोलो? periodic table के अंदर सिलेबस की मैं बात कर रहा हूं, सिलेबस की, वैसे तो आप बहुत मनचाहा लिख लें। टोटल इसके अंदर अगर मैं बात करूं तो periodic table जो डिवाइडेड है, इस ये कैसे डिवाइडेड है? ग्रुप में डिवाइडेड है, ब्लॉक में डिवाइडेड है, और किसमें डिवाइडेड है? पीरियड में डिवाइडेड है, ठीक है। ग्रुप में, ब्लॉक में, पीरियड में, ठीक है। कितने एलिमेंट डिस्कवर्ड है सर टोटल? 118। इन 118 एलिमेंट को कुछ को ग्रुप में रखा गया, कुछ को ब्लॉक में, कुछ को पीरियड में। सर कितने ग्रुप है पूरी periodic table के अकॉर्डिंग? आज के समय के अनुसार 18 ग्रुप है। बोलिए बेटा कितने हैं? 18 ग्रुप है, ठीक है। कितने ब्लॉक है सर? चार ब्लॉक है। कितने ब्लॉक है बेटा? चार ब्लॉक है। सर कितने पीरियड है? सेवन पीरियड है। कितने पीरियड है? सेवन पीरियड। क्या सर इन ग्रुप्स का कुछ नाम होता है? हाँ, कुछ को नाम दिया गया है, कुछ को नाम नहीं दिया गया है।
सर ये ब्लॉक कितने तरह के? चार। सर कौन कौन से? तो बेटा जी एक होता है एस, एक होता है पी, एक होता है डी और एक होता है एफ। अरे सर ये तो सबशेल हुआ करते थे। हाँ बेटा, जिनके आउटर मोस्ट, समझने की कोशिश करना, एस सबशेल में अगर इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो वो एस ब्लॉक का मेंबर है, आउटर पी बन रहा है तो पी ब्लॉक का, आउटर डी बन रहा है तो डी ब्लॉक का, आउटर एफ में जा रहा है तो हमने कहा एफ ब्लॉक का। समझ रहा हूं? तो अगर मैं बात करूं 118 एलिमेंट को, कुछ को ग्रुप में रखा गया, कुछ को पीरियड में रखा गया और कुछ को कहां रखा गया बोलो बेटा, कुछ को कहां रखा गया बोलो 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 बोलो, कहां रखा गया? ब्लॉक में। अब ब्लॉक जो होता है ये ब्लॉक का क्लासिफिकेशन, अगर आप periodic table को देखते हैं तो मेरे भाई समझने की कोशिश करना, यहां पे अगर आपसे बात करूं periodic table कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा, दिखेगा, इधर देखो कुछ इस तरीके का। सर इनमें आप मुझे बताएंगे बेटा ये वाली जो लाइन है ना, ये वाली जो लाइन है ये किसके बारे में बता रही है तुम्हें? पीरियड। ये जो ऊपर से देख रहे हो ये क्या है? ग्रुप वन टू थ्री फोर, समझ रहे हो? अगर मैं बात करूं इनमें चार ब्लॉक होते हैं, ये वाला एस ब्लॉक होता है, ये वाला पी ब्लॉक, ये वाला डी ब्लॉक और ये वाला एफ ब्लॉक। सर इनमें से मेटल कहां कहां है, नॉन मेटल कहां कहां है, मेटलॉइड कहां कहां है? विदाउट एनी एक्सेप्शन, बिना किसी अपवाद के all members of S block, D block and F block are what? Metals. जो एस, डी और एफ के मेंबर्स होते हैं ये क्या होते हैं बेटा जी? मेटल्स होते हैं। क्या होते हैं बोलिए जल्दी? मेटल्स होते हैं। क्या होते हैं? मेटल्स। जो पी ब्लॉक है बेटा इसके अंदर मेटल भी पाया जाता है, नॉन मेटल भी पाया जाता है। अच्छा है तो बुरा है, महिला है तो पुरुष है, पॉजिटिव है तो नेगेटिव है, मेटल है तो नॉन मेटल है। और साथ में जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टी रिफ्लेक्ट करे मेटेलॉइड्स। क्या बोला जाता है? मेटेलॉइड्स। क्या बोला जाता है? मेटेलॉइड्स। समझ रहे हो? तो अगर मैं बात करूं कि पी ब्लॉक के अंदर, पी ब्लॉक के अंदर, पी ब्लॉक के अंदर मेरे भाई क्या क्या पाया जाता है, तो यहां पे अगर मैं बात करूं मेटल भी पाया जाता है, नॉन मेटल भी पाया जाता है और मेटेलॉइड्स भी पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? मेटेलॉइड्स भी पाए जाते हैं। क्या यह बात समझ में आई या नहीं आई? पक्की बात है। तो periodic table के अंदर आखिर किन किन साइंटिस्ट ने अपना क्या क्या कंट्रीब्यूशन दिया है उसके बारे में जो चर्चा करनी है वो हम करते हैं। हालांकि शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज बेटा, जो सबसे पहले इसकी हिस्ट्री में साइंटिस्ट आए उनका नाम था लेवोजियर। मुंह से ही बता दे रहा हूं उनको। शुरू करेंगे हम नेक्स्ट टर्न पे कि एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। एलपीडी ने, आज आपको गुनगुनाना है, एक ही बात गुनगुनाना है। क्या गुनगुनाना है?
एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। फिर से बोलो, क्या बोलोगे? एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। एलपीडी ने लात खाई बोले तो L for Lavoisier, P for Prout's, D for Dobereiner triad rule. LPD ने, ने बोले तो न्यूलैंड्स ऑक्टेव लॉ। एलपीडी ने लात खाई, लात बोले तो लोथर मेयर। एलपीडी ने लात खाई मैन मोजले के बाद, मैन बोले तो मेंडलीव, मैन मोजले के बाद, बाद का मतलब बोर्स, बरी, रैंग एंड वर्नर, जिन्होंने मॉडिफाइड मॉडर्न periodic table दिया। ठीक है, समझ रहे हो? तो सबसे पहली चीज अगर हम बात करें, एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। ये है हिस्ट्री में आए हुए उन साइंटिस्ट का नाम जिनके बारे में हम नेक्स्ट टर्न पे शुरू करने वाले हैं। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और आज की क्लास के लिए बस इतना ही। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट टर्न पे। ठीक है, मुझे आशा है कि आप लोग बहुत एनर्जी के साथ, बहुत उत्साह के साथ, बहुत उमंग के साथ अपनी पढ़ाई कर रहे हैं और डेफिनेटली करिए। अगेन आज पूरे मोहल्ले में एक ही बात चिल्लानी अपने को, एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। मैंने कहा था कि एकदम बेसिक से जीरो से सुपर हीरो के लेवल पे ले जाने के लिए मैं वचनबद्ध हूं और मैं अपने वचन को जरूर निभाऊंगा और उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं, इनफैक्ट मैं तो विश्वास करता हूं कि आप मेरे उस विश्वास को टूटने नहीं देंगे, मेरी उस हिम्मत को नहीं टूटने देंगे, मेरी उस उम्मीद को नहीं टूटने देंगे। और वही बात है कि बस एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई। एलपीडी ने लात खाई, मैन मोजले के बाद periodic table आई।